हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं और आज तो जोलो चिप से भी पढ़ाएंगे। कैसे हैं आप सब?
सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का science and fun पे।
दोबारा से। आह, ये आपको नजर आ रहा है, ये खूंखार सी, इसकी पैकेजिंग ही कितनी वो है ना, मतलब डरावनी सी। इसकी पैकेजिंग से ही बंदा डर जाए, खाना तो दूर की बात है। लेकिन ये चैलेंज हम दूसरी बार कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं। लास्ट ईयर भी मेरा और ashu sir का ये चैलेंज हुआ था और मैं ही हारी थी ना, मैं हारी थी।
हाँ।
और इसको खाया जब हमने एक्चुअली खाया था तो उशांक सर ने भी थोड़ा सा खाया था और आपने भी शायद खाया था,
हाँ, ताकि आपको थोड़ा ऐसा बुरा फील ना हो।
थोड़ा बुरा फील ना हो। लेकिन उस मतलब ऑन स्क्रीन तो सब ठीक था, लेकिन जैसे ही लाइव स्ट्रीम बंद करी और हम बाहर गए, उसके बाद हम लोग उल्टे पुल्टे, मतलब पेट में इतना दर्द, इतना गरम गरम हो रहा था पेट में, इतना स्पाइसी था। तो बिल्कुल मजाक की बात नहीं है यार। आप में से किसी ने ट्राई किया है ये चिप कभी? पहले तो हमें इसे अमेज़न से ऑर्डर करना पड़ता था, तीन तीन दिन चार चार दिन बाद आता था, लेकिन अब तो ये ब्लिंकिट वालों ने भी रख लिया है, तो दस मिनट में डिलीवरी। किसी ने खाया आप में से ये आज तक?
बच्चों, अ, सबसे पहली बात तो ये जो सेशन है, मैंने पूरी कोशिश की कि मैं बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आऊँ आज के सेशन में। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई चैलेंज हो रहा है तो हम यहाँ पे टाइम पास वाले क्वेश्चन लेके आएंगे। अगर आप हमारे सारे सेशंस अटेंड कर रहे हैं तो आपको वैसे ही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो अभी तक सारे सेशंस में आ रहे हैं, पहली बात। और अगर आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम लोग यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस लेके आएंगे वो सब आपके काम के क्वेश्चंस होंगे। और इस चैलेंज को हम लोग थोड़ा सा जल्दी भी करेंगे ताकि आपका थोड़ा टाइम भी कम वेस्ट हो और आप थोड़ा सा एक नए तरीके से कुछ सीख के भी चले जाओ। ऑब्वियसली बात है, बीच में थोड़ा बहुत हंसी मजाक करेंगे ताकि आप, क्योंकि ये सेशन लाना बीच बीच में ज़रूरी इसलिए ताकि आप थोड़ा सा फ्रेश भी फील करें, मज़ा भी आए, लेकिन वो भी ऐसा हो कि आप कुछ ना कुछ सीख लें साथ साथ। एंड सेकेंडली, मैं यहाँ पे एक बहुत बड़ी भी अनाउंसमेंट करने वाला हूँ इस सेशन के एंड में। जो भी हारेगा वो जोलो चिप खाने के बाद, जोलो जोलो जो भी इसका नाम है, उसको खाने के बाद वो वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करेगा। देखते हैं कि खा, खाते वक्त या खाने के बाद वो अनाउंसमेंट करने लायक बचता है कि नहीं, लेकिन वो एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करेगा। मैम को पता नहीं है, मैं उनके कान में इन्फॉर्म कर देता हूँ क्योंकि मैम को वो बात पता नहीं है।
ओ ओ ओ
तो ए, मैं मैंने मैम के कान में बता दिया, पता नहीं आपको आवाज़ ना आ गई, मैंने बहुत ज़्यादा जोर से बोल दिया है, लेकिन बहुत ही अच्छी एक अनाउंसमेंट होने वाली है यहाँ पे।
ओ हाँ।
और वो अनाउंसमेंट कैसे होगी, जो भी हारेगा वो ये जोलो चिप खाएगा और खाने के जस्ट थर्टी सेकेंड के अंदर वो ये अनाउंसमेंट करेगा। तो बड़ा मज़ेदार होगा देखने में कि वो कैसे अनाउंस कर पाता है ये बात जोलो चिप खाने के बाद, जोलो जोलो जो भी है।
हाँ?
चलो अच्छा, ये पोल क्या लगा हुआ है, कौन जीतेगा? अच्छा नहीं नहीं नहीं, मुझे लगा था कि कौन कौन चिप खाएगा, मुझे लगा ये वाली, एक्चुअली में <laughs> ये वाली है।
ये आप जान के बोल रहे हो ना? ये आप जान के मुझे बुरा फील कराने के लिए बोल रहे हो। अच्छा अच्छा।
ठीक है ठीक है ठीक है, चलो चलो, डन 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 डन, ठीक है मैम।
एक सेकंड। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। तो शुरू करें फिर? शुरू कर दें सेशन सर फिर?
मैम करो, हाँ और क्या,
चलो करो। पहले किसका है? आपका है? हम्म पहले आपका है।
ठीक है, पोल पे तैयार है?
और जल्दी जल्दी करेंगे। आप लोग भी अपना पूरा एक रजिस्टर मेंटेन करके चलेंगे कि आपके ट्वेंटी में से कितना आपने स्कोर किया। Ten from science and ten from SST. दस दस क्वेश्चन है, ज्यादा लंबा सेशन नहीं रखेंगे, क्रिस्प और महत्वपूर्ण रखेंगे।
ठीक है चलो, पहला सवाल है,
चलो। Which of the following, uh, which of the options in the given table are correct?
Yes,
Okay, oxalic acid, natural source is orange.
मतलब यहाँ पे उसका नेचुरल सोर्स लिखा हुआ है, यहाँ पे एसिड आपको पता नहीं किसको सही तरीके से उन्होंने मार्क किया हुआ है। हाँ जी,
Okay, तो ये मैचिंग करनी है। Sour milk, lactic acid, and sting methanic, methanic, methanoic acid, tamarind acetic acid.
methanoic, हाँ ये मिथेनोइक है, ऑब्वियस सी बात है।
Okay यार मेरे ख्याल से मिल्क में तो लैक्टिक एसिड ही होता है, तो करेक्ट है कह रहे हैं।
हाँ
अच्छा हाँ, तो लैक्टिक ही तो होता है मिल्क में, मिल्क में लैक्टिक ही तो होता है, एंट में होता है, एंट स्टिंग में होता है, ऑक्सैलिक, मीथेनोइक।
कोई दो करेक्ट है, मतलब उसमें से कोई एक यहाँ पे आपको चुनना होगा ना। हाँ
ओके,
यस, थोड़ा साइड होके मैम सोच रहे हैं ताकि बच्चा भी देख ले।
oh yes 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 yes, I think second is correct and then second के साथ what is the given one, third भी है एंड फर्स्ट भी है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
ओके, तो I think it's, I don't know about ant sting कि कौन सा एसिड होता है।
तो फिर आप जल्दी से टिक कर दीजिए।
हाँ कर दूं, मतलब अभी बच्चों ने कर दिया है तो कहना है।
हाँ जी हाँ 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 कर दिया कर दिया, हाँ जी
Okay, it's I I I guess it's one A. I
ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ यार, देखो सबको पता है कि ऑरेंज के अंदर ऑरेंज के अंदर हमारे पास ऑक्सा हाँ orange के अंदर ऑक्सैलिक एसिड नहीं होता है, लेकिन सोर मिल्क के अंदर बिल्कुल सही यहाँ पे लिखा हुआ है कि सोर मिल्क के अंदर लैक्टिक एसिड होता है।
सिट्रिक एसिड होता है। ओह गॉड, I knew it. Citric होता है।
और हमारी जो चींटी है वो मिथेनोइक एसिड छोड़ती है। आज शायद सुबह ही इसके ऊपर एक सवाल किया है हम लोगों ने। और इमली के अंदर टार्टरिक एसिड होता है, तो ये भी यहाँ पे गलत है और ये भी गलत है। तो सेकंड एंड थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट था, यानी कि सी ऑप्शन मैम को चुनना था, बट कोई बात नहीं, मैम ने थोड़ा सा करीब चुना है और आंसर ए चुन लिया है। तो अभी हमारा जो स्कोर है वो जीरो जीरो है। सही पे हमें एक नंबर मिलेगा, ध्यान रखें, जो भी सही देगा उसको एक नंबर मिलेगा और गलत जो भी सही करेगा उसको एक मार्क मिलेगा और गलत पे ऑब्वियस बात है जीरो है।
हाँ। Okay, my turn, my turn.
Yes.
Keep it. Which of the following?
Which of the following was not the objective of Treaty of Vienna in 1815? इसमें से कौन सा उनका ऑब्जेक्टिव नहीं था? अच्छा, ये बड़ा ही रिफ्लेक्शन पड़ रहा है आज।
हाँ,
द बर्ब, अच्छा यहाँ से बच्चों को दिखेगा नहीं। The Bourbon dynasty was restored to power. France lost the territories it had, पता नहीं भाई।
Annex under Napoleon.
Okay, a series of states were set up on the boundaries of France to prevent French expansion in future. The main, कुछ नहीं पता है, बिल्कुल भी कोई नॉलेज नहीं है मेरे को, तो, तो मेरे को तुक्का ही मारना पड़ेगा। हाँ, ये तो मैंने सुना हुआ है।
Volume कम है क्या?
ट्रीटी ऑफ वियना, नहीं आपकी आवाज़ कम आ रही होगी ना, क्योंकि वहां से आप थोड़ा लेट बोल रहे हो, मतलब दूर से बोल रहे हो। तो ट्रीटी ऑफ वियना पता नहीं मैम, कोई ज़्यादा नॉलेज तो है नहीं। The main intention was to restore the liberal democratic, अच्छा नहीं था इसमें से।
नहीं था।
A series of states were set up in the boundaries of France to prevent French expansion in future. इस तो मैं सी पे मुझे लग रहा है, बाकी तो पता नहीं, क्योंकि आपने जोर से फेक हंसी हंसी आपने, तो मैं सी मैं कर दूं क्या आंसर?
हाँ हाँ,
हाँ, तो तुक्का ही मारना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है, मुझे इसका कोई आंसर पता नहीं, तो सी।
जल्दी जल्दी करेंगे। So the correct answer is D instead of C, क्योंकि ये बच्चों को पता है ट्रेटी ऑफ वियना में हमने ये तीन नंबर का क्वेश्चन भी किया है, हिस्ट्री के रिवीजन में भी किया है कि बर्बन डायनेसिटी को रिस्टोर किया गया था।
okay okay
देन फ्रांस ने वो सारी टेरिटरीज जो नेपोलियन जीता था वो छोड़ दी थी and series of state setup किए गए थे फ्रांस को और एक्सपेंशन से रिस्ट्रिक्ट करने के लिए, ताकि वो और एक्सपैंड ना हो। ये चौथा नहीं था उसका पार्ट, तो इसीलिए पहले तीन है लेकिन ये नहीं है, तो D would be the correct answer.
ठीक है,
Zero zero.
डन, ठीक है। अगला सवाल आता है ma'am, study the following table and choose the correct option.
हाँ, okay.
आपको टेबल चुननी है और करेक्ट ऑप्शन को यहाँ पे डिसाइड करना है। यहाँ पे सॉल्ट का नाम लिखा हुआ है और आपको बताना है कि वो जो उसका एसिड कौन है और उसका बेस कौन है, और साथ ही साथ आपको बताना है कि जो सॉल्ट है उसका नेचर क्या है। बच्चों आप लोगों के लिए सवाल बहुत आसान है, तो इसका पोल मुझे लगता है 80% से ऊपर जाना चाहिए, कम से कम 80% जाना चाहिए, ठीक है ना। कह रहे हैं सोडियम क्लोराइड का पेरेंट एसिड और पेरेंट बेस कौन है और नेचर ऑफ सॉल्ट क्या होगा उसका, एसिडिक होगा या बेसिक होगा। ऐसे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। 73% बच्चों ने,
ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड से मतलब बनता है सोडियम क्लोराइड ये बोल रहे हैं।
जैसे आपको बताना है कि सोडियम क्लोराइड क्या इन दोनों को रिएक्ट होने से बनता है, और बनने के बाद जो इसका नेचर है वो क्या है, ऐसे।
ये कितना बड़ा क्वेश्चन है।
नहीं नहीं बड़ा नहीं है, पांच सेकंड का भी क्वेश्चन नहीं है।
जो लोग रोज करते होंगे, है ना, हम लोग रोज नहीं करते।
हाँ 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 कैसे?
अभी सो ये तो रिएक्टिविटी सीरीज के अकॉर्डिंग कौन किसको डिस्प्लेस करता है उससे।
नहीं नहीं नहीं, कोई लेना देना नहीं है रिएक्टिविटी सीरीज से।
Okay okay, I really don't know, can I just do, मतलब वोट्स के अकॉर्डिंग।
हाँ हाँ, बच्चों ने तो कर दिया, बच्चे तो अब तो बच्चों की रिवीजन बहुत जबरदस्त लेवल पे चल रही है, तो बहुत जल्दी जल्द।
हाँ हाँ, wake up with Ashu sir. और वैसे भी ये आई थिंक एसिड बेसिस का है और उसका अभी कल और आज हुआ ही है।
यस यस यस, चलिए
Yes yes, so I think it would be,
हाँ
I don't know, I don't know, it's just a तुक्का, I don't know.
ठीक है, चलिए।
Okay, it's D.
हाँ बाकी मैं आपको बता दूं यार कि आप देखो अगर हम लोग समझें इसको तो सोडियम क्लोराइड बनता तो HCl और NaOH से है, लेकिन सोडियम क्लोराइड जो होता है वो न्यूट्रल होता है, तो यहाँ पे ये गलत लिखा हुआ था। सोडियम कार्बोनेट H2CO3 और NaOH से अगेन बनता है, लेकिन ये बेसिक नेचर का होता है, तो ये भी न्यूट्रल नहीं होता है। सोडियम सल्फेट जो कि बनता इन दोनों से है, लेकिन ये एक न्यूट्रल सब्सटेंस होता है क्योंकि ये दोनों स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस हैं। लेकिन वहीं पे सोडियम एसिटेट जो कि बनता तो इन्हीं से ही है, लेकिन वो बेसिक भी होता है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर इज डी, जो कि आप लोगों ने 61% दिया, थोड़ा ज्यादा होना चाहिए था बट ठीक है चलेगा। चलिए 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 अगले पे आ जाओ।
Sir कल भी है क्या wake up with Ashu sir?
हाँ जी हाँ, नहीं वो बता देंगे कोई नहीं।
ओह, बच्चों को पता है।
चलिए
Arrange the following in the sequence in which the events occurred. अभी ये भी आपके लिए सर, मेरे आपके लिए तो मुश्किल होगा, जैसे मेरे लिए भी आज सब मुश्किल लग रहा है मुझे, लेकिन आपको इसमें बताना है, अरेंज करना है। और मैं बच्चों को ट्रिक इसकी ऑलरेडी बता चुकी हूँ। If you don't remember the years, just go with the flow of the chapter. Chapter में पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, इवेंट्स के अकॉर्डिंग आप जाएंगे एंड आंसर करेंगे। मैं साइड हो गई हूँ स्क्रीन से, it's your time to see and do. आराम आराम से करेंगे बिल्कुल। अभी स्कोर जीरो जीरो ही है, देख लो बराबर पे अगर हारे तो तुम्हें खिलाएंगे जोलो चिप। <laughs> अगर टाई हो गया तो तुम्हें खिलाएंगे, जो सबसे नजदीक रहता होगा उसको बुला के खिलाएंगे। बताइए आ गया है क्या आंसर? ओके ओके,
ठीक है। अच्छा ये ये नाम ये हम ये शायद क्वेश्चन आप पहले भी लाए थे पिछली बार, जहां तक मुझे याद आ रहा है।
वो इवेंट्स अलग हो सकते हैं मे बी।
अच्छा ठीक है, तो मतलब मुझे ऐसे इवेंट तो याद नहीं है,
हम्म, थोड़ा सा लाइक कब क्या हुआ वो थोड़ा बहुत सुना हो आपने, चौरी चौरा याद है आपको।
कुछ भी याद नहीं है। नहीं नहीं बस हाँ ये वाला नाम सुना है, ये वाला नाम सुना है मैंने, लेकिन ये तो नाम भी मुझे, ये भी सुना हुआ है सॉरी, लेकिन सेकंड राउंड टेबल जहां तक मुझे लगता है मैंने पहले भी कहा था कि सेकंड राउंड टेबल सेकंड बारी में हुआ होगा, तो सेकंड बारी में हुआ होगा, पता नहीं। बाकी मैं वन फोर थ्री पे जाऊंगा बिकॉज अगेन वैलेंटाइन वीक चल रहा है, तो one four three stands for I love you, तो मैं डी पे जाना चाहूँगा। <laughs> बाकी तो पता नहीं मुझे, मतलब कुछ। हाँ ठीक है, हाँ डी।
उसे पीले से कर दीजिए सर, क्योंकि आंसर सही है ये।
अच्छा सही है।
आंसर सही है ये यार, ये, ये देखा था क्या सर आपने? <laughs> ये देख, वन फोर थ्री वैलेंटाइन डे चल रहा है, तुक्का देख रहे हो भाई तुम ऐसे ये वाला तुक्का मत लगाना कभी भी पेपर में प्लीज।
नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं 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 बिल्कुल नहीं।
हाँ ये वाला मत लगाना। मैं वैसे कहती हूँ कि ashu sir के तुक्के बड़े अच्छे होते हैं, समझदार वाले होते हैं, लेकिन आज उनका तुक्का बड़ा ही बेतुका था, लेकिन वो बेतुका तुक्का सही, बेतुका तुक्का सही लग गया।
हाँ
एंड यस, सबसे पहले हुई खिलाफत मूवमेंट, फिर हुआ चौरी चौरा, और चौरी चौरा के बाद ही सीडीएम, देन आता है आपका सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस।
वन और जीरो।
तो यस डी सर, ये सब सिंगल है, इनको वैलेंटाइन डे का क्या पता, वैसे कहाँ ही वन फोर, वन फोर थ्री करेंगे यार ये लोग।
अच्छा मैं एक ए, वो तो मैं मैं एक बच्चों को एक बात बता दूं, क्योंकि यहाँ पे अभी दो चार बच्चे शायद मैम की स्टोरी देख के आए हैं। सुबह मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, बहुत ज़्यादा ख़राब थी, लेकिन सुबह वाला मैंने सेशन लिया। मैंने वहाँ पे बिल्कुल भी ये बात नहीं बताई, वरना आपको लगता कि मैं एहसान कर रहा हूँ सुबह उठ के, लेकिन अभी मैम ने स्टोरी पे पोस्ट किया है। तो मॉर्निंग में जब मैं उठा था मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, चार बजे से एक्चुअली मैं मतलब साढ़े चार बजे के आसपास से तबीयत मेरी बहुत ख़राब थी।
चार बजे से ही
फिर मैं दवाई खा के सो गया था, फिर मैं सेशन से पंद्रह मिनट पहले उठा। लेकिन मैंने सुबह इसलिए नहीं बोला ताकि आपकी भी एनर्जी लूज़ ना हो और मेरे भी ना हो, है ना। ये मैं अभी भी ना बोलता शायद, बट बच्चे यहाँ पे कुछ लिख रहे थे तो मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूं कि ऐसा क्या हुआ है। ठीक है,
क्लास के बाद भी इवन बहुत तबीयत खराब थी, लेकिन यस हम, मैंने भी बहुत बोला कि क्लास रहने देते हैं, लेकिन ashu sir इतना रिस्पॉन्सिबल समझते हैं अपने आप को आप लोगों के प्रति कि ही सेड नहीं क्लास तो होगी चाहे जो भी हो। तो आप लोग भी ऐसे ही रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिए।
स्कोर स्कोर वन जीरो।
वन आपका, जीरो मेरा।
हाँ हाँ और क्या। <laughs> चलो डन है डन है डन है, आगे बढ़ते हैं यार। ठीक है ठीक है, नहीं नहीं मैं आप सबके लिए कर रहा हूँ और आप सबको अपने लिए मेहनत करनी है बस। चलिए, अ रे ऑफ लाइट, बेटा आप लोगों के लिए बहुत अच्छा सवाल है, बहुत नए प्रकार का सवाल हो सकता है, थोड़ा ध्यान से करिएगा इस सवाल को।
मेरे को नहीं समझ आते ये क्वेश्चंस।
A ray of light starting from air passes through medium A of refractive index 1.5, enters the medium B, enters the medium B of refractive index 1.33. सवाल को समझेंगे, यानी कि 1.5 से लाइट जा रही है पहले 1.33 में and finally enters the medium C जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो 2.42 है। आपको बताना है if this light ray emerges out in the air from C, यानी कि ये हमारे पास ए है, ये बी है, ये सी है, लाइट यहां से यहां से यहां से ट्रेवल करके फिर वापस से एयर में चली जाती है, तो आपको बताना होगा कि लाइट सबसे ज्यादा जो बेंड होगी वो कहां पे होगी, सबसे ज्यादा लाइट बेंड कहां पे होगी। ये नहीं पूछा है, ध्यान रखना। Then for which of the following pairs of media the bending of light is least. आपसे ये नहीं पूछा हुआ है कि, अ, बेंडिंग कितना अवे फ्रॉम द नॉर्मल या टुवर्ड्स, बस इतना पूछा है कि लीस्ट बेंडिंग किसमें होगी। दोबारा बोल रहा हूं, अवे फ्रॉम द नॉर्मल या टुवर्ड्स द नॉर्मल नहीं देखना है, सिर्फ ये देखना है कि लीस्ट बेंडिंग कहां पे होगी।
मैं मैं आपको नॉलेज के लिए बता दूं, बच्चों का भी आंसर अभी तक वैसे उन्होंने किया नहीं होगा बिकॉज इट इज थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन, बट बच्चों ने भी इसका आंसर अभी सिर्फ डेढ़ सौ के आसपास ही बच्चों, आधे से आधे बच्चों ने भी आंसर नहीं किया है, तो बच्चों को करने देते हैं, बट स्टिल मुझे नहीं लगता फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के ऊपर जाएगा।
नहीं दिख रहे आजकल।
वो शायद थोड़ा मैग्नीफाई हो रखा है छोटा,
सर मेरे को तो कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा, बच्चों को भी नहीं पड़ा क्या?
नहीं नहीं पढ़, आप समझ गए मैं कर रहे हैं बेचारे। हाँ हाँ अब दिख रहा है मैम, थोड़ा छोटा हो गया लेकिन बड़ा कर देता हूँ।
मैंने तो कुछ भी नहीं आ रहा, मैं क्या करा बता दीजिए, हो जाएंगे तो। I really don't know this, मैंने कुछ भी नहीं पता। कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला तो होता था, कुछ वो काम करेगा तो बस जनरल नॉलेज है,
हाँ पर फॉर्मूले से कोई लेना देना नहीं है। हाँ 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 नहीं जनरल नॉलेज नहीं है।
मतलब कंसेप्ट है कोई साइंस का।
हाँ हाँ यस
हो गया इनका।
हाँ मैं बता देता हूँ, आप अपना आंसर टिक कर दो बेटा, क्योंकि आपका परसेंटेज सिर्फ फिफ्टी परसेंट आया है तो इसीलिए आप लोगों को यहाँ पे गुलाब का फूल और सेशन को लाइक करना पड़ेगा। अभी सिर्फ दो हज़ार लाइक है, उसको इंक्रीज करना पड़ेगा क्योंकि सवाल बहुत प्यारा है।
ओके
आप अपना आंसर टिक कर दीजिए मैम।
क्या करूँ समझ ही नहीं आ रहा, कर दो।
हाँ हाँ
वन टू थ्री
थोड़ा जल्दी मैम। ठीक है बेटा, सबसे पहली बात तो जो लीस्ट बेंडिंग होगी, सब मैं आपको आज एक छोटा सा मूल मंत्र दे देता हूं, ध्यान से सुनना। अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का गैप जो है वो ज्यादा से ज्यादा है, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का गैप जो है वो ज्यादा से ज्यादा है तो जो बेंडिंग होगी वो भी ज्यादा से ज्यादा होगी। और अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का गैप अगर कम से कम है तो बेंडिंग भी कम से कम होगी। ये बात तो समझते हो, जितना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में गैप ज्यादा होगा बेंडिंग उतनी ज्यादा होगी। तो अगर मैक्सिमम बेंडिंग पूछा होता तो आंसर सी से एयर हो जाता। जो मैम ने चुना है ये मैक्सिमम बेंडिंग का आंसर चुना है, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सुनो 2.42 से एयर का तो वन होता है, तो 2.42 से वन आना गैप बहुत ज्यादा हो गया। अब सबसे कम गैप कहां है? आप लोगों ने 48% आंसर दिया है बी। आओ चेक करते हैं, बी मतलब बी से सी। देखो ए से बी आने में गैप कितना है, आंसर है 0.7 कुछ का है, और बी से सी आने में गैप 1 पॉइंट कुछ का है। तो फिर आंसर क्या हुआ? फिर आंसर क्या हुआ? मैं एक पोल का रिजल्ट खोलना, सेकंड सबसे ज्यादा आंसर कौन सा दिया? ए दिया होगा। अरे देखो मैम, देखो आंसर ए से बी सिर्फ 48% बच्चों ने, 47, इसका मतलब सवाल अच्छा हो गया।
forty seven.
तो गुलाब का फूल और सेशन पे लाइक मिलना चाहिए क्योंकि सवाल बहुत ज्यादा अच्छा है। नहीं, मैंने वो क्या बोला बेटा, वॉर चलती रहेगी, जोलो चिप कोई ना कोई खा लेगा, अगले दिन सुबह उसको मजा आएगा। लेकिन पॉइंट क्या है, सवाल अच्छे हैं आज के, आपको सीखने को कुछ मिलेगा नया। तो बी आंसर यहां पे करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आ जाइए मैम इधर।
चलिए
हाँ।
Select two bases on which new states of India have been created. जब नए स्टेट्स बनाए जाते हैं तो इनमें से कौन कौन से बेसिस को इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि क्या बेस होता है उसका।
मुझे आता है इसका आंसर।
वैसे भी बेबी को बेस पसंद है, आपके एसिड बेसिस में भी चलता है।
ठीक।
खाओगे?
नहीं नहीं आज तो आपको खाना है।
अरे खा लेना सर। देखिए वैलेंटाइन वीक पे इतना गिफ्ट तो बनता है। <laughs> चलिए बताइए बच्चों, आप लोग बताइए, पोल लगा दीजिए सर।
है, मैं मैं कुछ अपनी भावनाएं व्यक्त करूं यहाँ पे।
ओके।
मुझे लगता है इंडिया में भाषा को लेके तो स्टेट्स नहीं बनेंगी, क्योंकि हमारे यहाँ पे कोई राष्ट्रभाषा ही नहीं है। पहले मैं जब मैं छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था, लॉलीपॉप चूसता था, तब मुझे लगता था कि हमारी हिंदी जो है वो राष्ट्रभाषा है। फिर मुझे आपके लेक्चर देखने को मिले, मुझे समझ में आया कि हमारे यहाँ की राष्ट्रभाषा ही नहीं है कोई, तो लैंग्वेज तो आंसर नहीं हो सकता है। सही कह रहा हूँ? सही कह रहा हूँ? अच्छा, अब मैं सही कह रहा हूँ, आपने फ्लो फ्लो में हाँ कह दिया है, तो लैंग्वेज जिसमें आ रहा है मेरे हिसाब से वो आंसर नहीं होगा। ठीक है, अब बचा है कल्चर और रिलीजन, और रिलीजन और ज्योग्राफी। मुझे लगता है कि ज्योग्राफी रिलीजन धर्म भी नहीं होगा शायद। ऐसा कभी है कि हमारे किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में एक पर्टिकुलर धर्म के लोग ज्यादा रहते हैं? कंट्री की बात नहीं हो रही ना, स्टेट की बात हो रही है ना। हाँ, तो मेरे हिसाब से रिलीजन एंड रिलीजन भी नहीं होगा, मेरे हिसाब से लैंग्वेज भी नहीं होगा। मैं आप पता तो आंसर दे दूं,
हाँ दे दो आप तो।
मेरे हिसाब से कल्चर होगा, क्योंकि भाई साउथ का कल्चर कैसा है, नॉर्थ का कल्चर कैसा है, है ना। तो मैं जाना चाहूंगा सी पे मैम।
मोए मोए
यार मैं एक बात बताऊं, मैं, मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, भाषा को लेके स्टेट बन जाती है?
एक सेकंड, आप पहली बात तो बच्चों, पहला test to federalism is formation of linguistic states. Sir जब आप पंजाब बोलते हो आपको क्या भाषा दिमाग में आती है?
पंजाबी बस, और तो कोई कंट्री नहीं आती। लेकिन
महाराष्ट्र बोलते हो तो क्या आती है?
मराठी, गुजराती, बंगाली, हो हो सॉरी sorry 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 sorry,
<laughs> आपने खुद ही आंसर दे दिया है, आपने खुद ही आंसर दे दिया कि एक्चुअली लैंग्वेज के बेसिस पे डिविजन्स की गई थी आफ्टर इंडिया एंड पाकिस्तान भी। समझ रहे हैं आप?
समझ गया।
ताकि लोगों को ये ना लगे कि हमारी भाषा के लोग भैया कहाँ के गए। ऐसा नहीं है पंजाब में सिर्फ पंजाबी बोलने वाले ही रह सकते हैं, लेकिन लिंग्विस्टिक स्टेट्स बनाए गए, ये पहला टेस्ट टू फेडरलिज्म था। और इसी के बेसिस पे भी लैंग्वेज एक ऑप्शन है, साथ साथ रिलीजन नहीं, रीजनल कल्चर। अब जैसे यस पंजाब का कल्चर, आप जो कह रहे हो साउथ नॉर्थ, ये तो डायरेक्शंस हो गई ना, री, मतलब रिलीजन के बेसिस पे, ऐसा तो नहीं है, कल्चर के बेसिस पे तो रीजनल कल्चर। तो ये दोनों ऑप्शंस बेस्ट होंगे। हरियाणा इज फॉर हरियाणवी बच्चे लिख रहे हैं, तो yes, so B would be the correct answer.
Yes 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 yes.
और ये 62% बच्चों ने कहा है। और मेरे को ऐसा लग रहा है जब आप लैंग्वेज वाली बात बोले ना, तो बच्चों ने अपना आंसर बल्कि दूसरा करना शुरू कर दिया, लैंग्वेज नहीं दिया। जब ashu sir अपनी वो बोल रहे थे ना, जो अपना लॉलीपॉप खाता था एटसेट्रा एटसेट्रा, कि लैंग्वेज नहीं होती।
लॉलीपॉप चूसता था, चूसता था बातों को, खाता नहीं है कोई लॉलीपॉप।
<laughs> वही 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 वही। तो अभी अच्छा, अभी भी आप आगे चल रहे हो, बट स्टिल ये वाला मोए मोए हो गया।
चलो आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं बच्चों।
यार लाइक कर दो ना सेशन को यार, कमाल है तुम लोगों की, बंदा बीमारी में पढ़ा रहा है।
मैं मैं बताऊंगा कब लाइक करेंगे, जब REEMA MAAM Jolo Chip खाएंगी।
<laughs> यार ये क्या बात हो गई, मतलब माना ashu sir सबसे प्यारे हैं आप लोगों के, लेकिन हम इतने भी बुरे नहीं है यार।
अगला सवाल। अच्छा ये थोड़ा सा नीचे होना चाहिए, आ, एक सेकेंड।
ऐ की है
अच्छा समझ, मैं समझा दूंगा।
साइंस आती होती मैं साइंस ना लेती।
ठीक है ठीक है ठीक है। सवाल क्या है मैम, आप पढ़ देंगे बच्चों के लिए एक बार सवाल?
Yes, in the diagram given below, X and Y are the end colors of the spectrum of white light. The color of Y represents the following options. You want to explain?
हाँ, कह रहे हैं कि जब व्हाइट लाइट पास हुई प्रिज्म से तो ये एक्स और वाई बने, इनमें से जो वाई है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Colour of sky as seen from earth, colour of sky as seen from moon, colour use to paint the danger signals and colour of sun at the time of noon. Noon का मतलब होता है दोपहर।
अच्छा, VIBGYOR में violet and R for red.
Yes ma'am, बाकी आप पता लगाओ।
नहीं, end points would be like VIBGYOR में Y and R. Y and R is violet and red.
Yes,
So, uh, danger का कलर होता है रेड, जो सबसे कम स्कैटर करता है,
तालियां हो जाएं।
तभी दुल्हन लाल जोड़े में आती है अकॉर्डिंगली।
सारे खतरे के सिग्नल लाल रंग के होते हैं, दुल्हन की शादी का जोड़ा भी।
यस यस बिल्कुल, मैं भी लाल जोड़े में ही गई थी, खतरा। तो बेस अब ये भी जो <laughs> ये भी लाल रंग का है, ये भी खतरा है यार।
हाँ,
तो वो कम स्कैटर करता है। तो मुझे बस ये तो पता है, ये छोटे <laughs> ये साइंस का जुगाड़ हो रखा है।
ये ये बच्चों मैंने इसको बैलेंस करने के लिए पीछे वो कान में घुसाने वाली वो सॉरी ईयरबड्स, कान में घुसाने वाली ईयरबड जो है वो यूज की है मैंने, क्योंकि वो मुझे इसको बैलेंस करना था तो मैंने यहाँ पे वो चिपका दी है।
एक बार दिखाना, ईयरबड्स बोलते हैं उसको,
हाँ चलिए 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 चलिए।
सर ने बोला है कान में, ईयर में घुसा ईयरबड। हाँ तो नहीं, अब मुझे इसमें एक्स बताना है, नहीं वाई, वाई बतानी है
हाँ मैम आप आप वो देखो, मैंने पढ़ दिया सवाल, और जल्दी जल्दी कर दो। बच्चों ने 71% आंसर दे दिया है।
यार। मुझे, मुझे ये समझ नहीं आ रहा, बस वाई कम स्कैटर हो रही है या एक्स, यही समझ नहीं आ रहा मुझे। मुझे सिर्फ इसके बारे में रेड रेड का पता है, तो मैं इसलिए यार ये वाला बोल रही हूँ। मुझे नहीं समझ आ रहा कि स्कैटर हो रही है कि नहीं हो रही, मुझे नहीं समझ आ रहा है।
मैम का तुक्का फिट हो जाता है क्योंकि मैम ने लाल रंग पे सबसे ज्यादा फोकस किया और मैंने क्या कहा था, लाल रंग खतरे का रंग होता है। आओ बेटा एक बार सवाल को समझ लेते हैं, समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो आप सबको पता है व्हाइट लाइट आई और लाइट बेंड हो गई, प्रिज्म क्योंकि उल्टा पड़ा हुआ है, प्रिज्म क्योंकि उल्टा पड़ा हुआ है तो ऊपर वाला कलर वायलेट हो जाएगा और नीचे वाला कलर रेड हो जाएगा। अगर प्रिज्म सीधा पड़ा होता है तो ऊपर वाला कलर रेड होता है, नीचे वाला कलर वायलेट होता है, ये आप सबको पता है। तो ऊपर वाला कलर वायलेट हो जाएगा, नीचे वाला जो कलर है वो रेड हो जाएगा।
तो यहाँ पे वाई कौन से कलर को रिप्रेजेंट कर रहा है? आंसर है वाई रिप्रेजेंट कर रहा है एक ऐसे कलर को जो डेंजर सिग्नल के लिए बनाया जाता है। लेकिन मैं बाकियों के बारे में बात कर लूं, हमें धरती से आसमान कैसा दिखता है? नीला दिखता है।
ब्लू
हमें चांद पे अगर हम होंगे तो आसमान कैसा दिखेगा? ब्लैक, क्योंकि बेटा वहां पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता। और सन जो है दोपहर के समय पे दिखता है येलो।
और
तो यहाँ पे ये कलर है वैसे तो नॉलेज के लिए, but C is the correct answer.
Violet तो है ही नहीं।
Violet तो होता है, वायलेट और ब्लू हमारे लिए एक ही बात है। हाँ, तो एज एजर्शन रीजन, ओह मैं कह रहा हूँ इसको एजर्शन और रीजन, सॉरी।
ओके।
तो ashu sir और REEMA MAAM का जो स्कोर होता है वो वन वन होता है। चलिए मैम आ जाइए, आपकी बारी है।
ओ गॉड,
ओह हाँ आपकी बारी है, यस इधर आ जाइए।
मेरी है।
हाँ चलिए, done done done.
हम्म। Why did the Grimm brothers, नाम सुने, give the tales a readable form without changing their folkloric character? ये पुरानी, you know <laughs> ये पुरानी कहानियां एकत्रित करते थे और उसमें उनके मेन कैरेक्टर को चेंज नहीं करते थे। Choose the correct option from the following. तो ऐसा क्यों करते थे वो? The collection enjoyed wide distribution in Germany. It became a model for the collecting of fantasy tales. It formed the basis for the science of the language. People easily accepted their written adventures. So what was the reason? ये ग्रिम ब्रदर्स दो चैप्टर्स में इनका जिक्र किया गया है।
मैम हिंदी अनुवाद कर दो दोबारा से।
हिंदी अनुवाद है कि इनकी कलेक्शन जो थी वो जर्मनी के लोगों में बहुत ज्यादा सराही जाती थी। दूसरी है कि एक मॉडल बन गया बल्कि कि फैंटेसी टेल्स इकट्ठी की जाएंगी और भी लोगों ने इसकी शुरुआत करी पुरानी कहानियां, और ये इमेजिनरी की जगह मतलब ओरिजिनल होती थी लेकिन ये उसमें चेंज भी करते थे उसको।
मैम आपने सबसे ज्यादा एक्सप्लेन किया है इसमें, ठीक है। और ठीक है, ठीक है, और अच्छा ठीक है,
तो बच्चों को कर रही हूँ मैं, आपको नहीं कर रही। यहाँ पे साइंस को भी इन्होंने बीच में इन्वॉल्व करके रखा। Then people easily accepted their written, and जो ये लिखते थे लोग उसको हंसी खुशी एक्सेप्ट कर लेते थे।
ठीक है। बच्चों मैम ने सबसे ज्यादा बातें की हैं बी के बारे में। एक असली टीचर की ये पहचान होती है कि वो सही आंसर पे जब आता है तो सबसे ज्यादा एक्सप्लेन करता है। तो मेरे हिसाब से आंसर बी होना चाहिए।
अच्छा
मैम मैं कर दूं आंसर?
मैं देख लूं एक बार
They collected, they collect the collection enjoyed wide distribution in Germany. It become a model for the collecting of fantasy tales. मैं बी आंसर दे रहा हूँ,
सर, एक मिनट, बच्चों का कर रही है
कर दूं?
अभी, एक मिनट और रुक जाओ।
बस बी तो नहीं है फिर। बी ऑप्शन पे मैं वापस आना चाहूंगा, मैं टिक नहीं किया है अभी। ठीक है। People easily accepted their written adventures. People ने आसानी से उनके एडवेंचर्स को एक्सेप्ट कर लिया। मैम कर दूं?
करो सर।
मैम डी।
मैंने पहले सही बोला था, हैं?
ये होता है मोए मोए।
अरे यार, अरे भाई, भाई देख रहे हो, मैंने, मैं, मैंने एक बात बताओ, मैंने ये सही बात क्या हुए, मैंने ये बात सही पहचान, मैंने ये सही बात पहचानी थी कि नहीं पहचानी थी? मैम मैंने ये बात बिल्कुल सही पहचानी थी कि एक टीचर जब सही आंसर पे आता तो सबसे ज्यादा बात करता है उस बारे में। तो मैंने साइकिल, मैंने साइकोलॉजी समझ ली है बेटा। शादी को मेरे हो गए कितने साल मैडम, चार पांच साल हो चुके हैं, और मैं एकदम साइकोलॉजी समझ तो गया था, लेकिन पता नहीं क्यों मैंने अपना लास्ट मोमेंट पे यार अपना वो भावनाओं को बदल दिया यार। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैं आंसर बी पे ही जाना चाहिए था यार। One is to one.
Why did the Grimm brothers give the tales a readable form without changing their folkloric character? का आंसर ना बी है ना डी है।
अच्छा,
यस, yes, इसमें गुलाब का फूल दे दीजिए बच्चों, जरा गुलाब का फूल दे दीजिए। भारी संख्या में आपने देखा बी आया। मैं सर वही ढूंढ रही थी, कोई तो बच्चा बोल रहा होगा, मैं आप कह रहे थे ना क्या स्क्रॉल कर रही है, तो मैं ये कर रही थी। ना बी है ना डी है, the correct answer is A. मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि इनकी जो करेक्टर्स, क्वेश्चन कह रहा है ये फोकलोरिक करेक्टर्स चेंज क्यों नहीं कर रहे हैं, जो पुराने करेक्टर्स हैं वो चेंज क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कलेक्शन जो है वो जर्मनी के लोग उन नाम को, उन करेक्टर्स को एंजॉय करती थी। और एक एक जो लिखने वाला होता है वो यही देखता है कि उसके जो रीडर्स हैं वो क्या डिमांड कर रहे हैं, और उसी के अकॉर्डिंग, जैसे हम लोग प्रोडक्ट वही बनाएंगे ना जो लोग कंज्यूमर कंज्यूम करेगा, तो यहाँ पे लोग जो थे क्या कहते थे, बहुत इंजॉय करते थे उनके करेक्टर्स के नाम, जो भी जैसे आजकल बच्चों के करेक्टर्स आते हैं, मोटू पतलू, मार्वल्स के आ गए, तो ही एक्चुअली ये इसकी यूएसपी थी।
मार्वल्स क्या आ गए, मार्वल्स क्या आ गए
तो ए इसका सही आंसर होगा ना कि बी। और आप देख सकते हो सर, ए सिर्फ पंद्रह परसेंट लोगों का आंसर था,
भाई, इससे इस सवाल पे तो लाइक भी बनता है।
सिर्फ पंद्रह परसेंट। इस पे तो वाकई लाइक बनता है। देखिए नया क्वेश्चन था और ये एक बच्चे के प्री बोर्ड में आया था, तो यहाँ पे आप वन वन ही है score.
yes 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 yes, चलिए डन है। तो मैं मोए मोए से बचा हूं वैसे बेसिकली।
हाँ
चलो अगला सवाल आता है, पोल लगा दीजिए। A converging lens form a three times, मैं इंपॉर्टेंट चीजें अंडरलाइन कर दूं, forms a three times magnified image of an object which can be taken या take on a screen. If the focal length of the lens is 30 centimeter, then distance of the object from the lens is. Ma'am obvious सी बात है, पूरा प्रॉपर न्यूमेरिकल है, ये आपको इसे पूरा न्यूमेरिकल के तरीके से ही सॉल्व करना पड़ेगा।
तो मुझे नहीं आता है,
मतलब आपकी चॉइस, आप ट्राई करना चाहते हो कि नहीं?
I don't know the formula even.
Ma'am आपको मैं कमाल के बताता हूँ, बच्चों ने इस क्वेश्चन को कर भी दिया है और शायद पता नहीं बड़े ही बेहतरीन तरीके से किया है, बट नहीं, मुझे मुझे तो खुद सॉल्व करना पड़ेगा इसका आंसर।
कर भी दिया है आंसर भी आ गया। अब पता आंसर?
एक कन्वर्जिंग लेंस है, forms three times magnified image of an object which can be taken on a screen. If the focal length of the lens is 30 centimeter, then distance of the object from the lens is. आपको डिस्टेंस बताना है, जल्दी से बताइए बच्चों, प्रॉपर सॉल्व कर लो यार, जल्दबाजी मत करो, सॉल्व कर लो और प्लीज सॉल्व करके आंसर दो, क्वेश्चन ज्यादा है नहीं, जल्दी से। हाँ
आप इधर ही आ जाओ, फिर आप बोलोगे मैंने देख लिया।
हाँ चलिए,
यहाँ आपको दिख रहे हैं मेरे ऑप्शंस?
हाँ थोड़ा सा ना लाइट का मुझे लगता है थोड़ा मैं चेंज करवाना पड़ेगा, बट चलो स्टिल ठीक है। हाँ जी, तो सबसे पहले हाँ आप कर दो क्योंकि मेरे को भी सॉल्व करने में समय लगेगा, ये भी कर रहे हैं प्लीज।
कर दूं मैं आंसर? तो मैं कर दूं, तुक्का मार दूं?
हाँ हाँ प्लीज, हाँ
आजकल क्या चल रहा है ट्रेंडिंग? मेरा ट्वेंटी वन डेज चैलेंज चल रहा है। <laughs>
एक बार चेक करते हैं बच्चों, इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले बात तो एक कन्वर्जिंग लेंस है जो कि तीन टाइम्स इमेज बना रहा है। अब यानी कि मैग्निफिकेशन थ्री है, अब प्लस थ्री होगी या माइनस थ्री होगी? देखो क्योंकि इमेज स्क्रीन पे बन रही है, इसका मतलब इमेज रियल होगी और रियल के साथ इन्वर्टेड होता है तो मैग्निफिकेशन हो जाएगी माइनस थ्री। इसके बाद बोल रखा है कि फोकल लेंथ, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस है तो फोकल लेंथ हमारे पास प्लस थर्टी सेंटीमीटर होने वाली है। अब मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हमारे पास v बाई you होता है, क्यों? क्योंकि हमारे पास ये एक लेंस है तो v बाई you हो जाएगा। अब मैग्निफिकेशन माइनस थ्री है तो यहां से v बाई you हमारे पास आ जाएगा। हमें क्या निकालना है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो यहां से हमारे पास v की वैल्यू माइनस थ्री यू आ जाएगी, इतना तो समझ गए होगे। अब one upon F is equal to one upon V minus one upon U आ जाएगा। वन अपॉन एफ, एफ हमारे पास कितना है भाई? थर्टी है, थर्टी है। वन अपॉन वी, वी कितना है हमारे पास? माइनस थ्री यू है और माइनस ये हमारे पास यू है, तो वन अपॉन थर्टी यहाँ पे हमारे पास माइनस थ्री यू, या ऊपर अगर माइनस को ले जाऊं, एक सेकेंड, एक तो इजी नोट पे पढ़ाने की आदत हो गई है। हाँ, तो अगर यहाँ पे मेरे पास थ्री यू आ जाता है तो ऊपर मेरे पास माइनस वन आ जाता है और उधर मेरे पास माइनस थ्री आ जाता है। तो यहां से इसे कैंसिल कर देंगे तो यह आ जाएगा माइनस फोर्टी। फोर्टी आंसर आ रहा है। डी आंसर दिया बच्चों ने, क्या दिया?
ए दिया
यहां से इसको काटेंगे तो टेन आ जाएगा और टेन इंटू में फोर तो माइनस फोर्टी। मैम एक बार देखना बच्चों ने माइनस फोर्टी कितने बच्चों ने दिया है?
डी लिख रहे हैं बच्चे जो सॉल्व कर रहे हैं, I think वो बोल रहे हैं।
मैम फिर भी छह हजार बच्चों ने तो वोट कर दिया है।
हाँ हाँ,
हाँ हाँ हाँ, ऊपर करना एक बार सॉल्व इसको। ओके ओके ओके, यस, हाँ लेंस है बेटा, कन्वर्जिंग लेंस है, लेंस है तो m हो जाएगा हमारे पास v बाई यू. या मेरी राइटिंग के लिए सॉरी, मेरी राइटिंग वैसे ही बहुत गंदी है और आज मैं इजी नोट पे नहीं पढ़ा रहा हूँ, नॉर्मल माइक्रोसॉफ्ट पीपीटी पीपीटी पे पढ़ा रहा हूँ, तो वहां मेरी राइटिंग थोड़ी सी और गंदी आएगी, बस थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लेना।
क्रॉस
हाँ एक बार मैं क्रॉस चेक भी कर लेता हूँ, बट आप भी करो। डी आंसर वैसे मेरे हिसाब से करेक्ट है। हाँ, मैग्निफिकेशन माइनस थ्री है, फोकल लेंथ थर्टी है, मैग्निफिकेशन we by you होता है, तो यहाँ पे मेरे पास we by you आ गया, वी की वैल्यू माइनस थ्री यू आ चुकी है, one upon F is equal to one upon V minus, कुछ कह रहे हो आप?
नहीं नहीं नहीं,
तो one upon minus three, three U LCM आ गया, ऊपर माइनस वन आ गया, इधर माइनस थ्री आ गया, सब कुछ सही है, सब कुछ सही है। सर मिसक्लिक हो गया ये <laughs> सुबह, ये ना सुबह वाले बच्चे हैं जो मजे ले रहे हैं, ये लोग ना जान के बोलते हैं कि मिसक्लिक हो गया, मुझे पता है। हाँ हाँ, बट बेटा यहाँ पे आंसर सी बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पे आंसर जो है वो डी है। अब आप कहोगे सर ये तो बहुत बेसिक सवाल है। अब मैं यहाँ पे दो बातें करना चाहूंगा। पहली बात तो बेसिक सवाल के भी आंसर आप लोगों के देखो गलत आए, पहली बात तो गुलाब के फूल आएंगे।
गुलाब गुलाब,
और दूसरी बात, नहीं नहीं मैं, मुझे लगता है इसमें गुलाब के फूल की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सवाल एनसीईआरटी में धक्के खा रहे हैं, ये सवाल पचास लाख बार कराए जा चुके हैं।
हाँ, ओ
मैं बताता हूँ यहाँ पे क्या हुआ है, इन्होंने बहुत जल्दबाजी में आंसर किया, इन्होंने सॉल्व नहीं किया है ना। मुझे इतना तो यकीन है बेटा कि नाइन्टी परसेंट बच्चे सवाल को सही करेंगे बोर्ड के एग्जाम में, मानते हो ना? तो पता नहीं क्यों यहाँ पे आप जल्दबाजी कर रहे हो, तो ईमानदारी से सॉल्व करो। डी यहाँ पे आंसर है, हार जीत लगी रहेगी। चलो
चल,
हाँ जी,
तो अभी वन इज टू वन ही है।
Yes yes yes
Okay, which of the following option is correct about the Balkan nationalism? Balkan was a area और उसको डिस्क्राइब किया गया है, इसमें से कुछ बातें उसके बारे में करेक्ट की गई है, सही लिखी गई है, आपको वो बतानी है। मैं एक्सप्लेन करूं?
यस।
बल्कन रीजन लड़ाई का, इसीलिए मतलब लड़ाई का रीजन वहां पे कारण क्या था? Ottoman empire. दूसरी चीज कह रहे हैं the region comprise of ethnic groups जिनके नाम थे ग्रीक, क्या है, सर्ब्स, यहाँ पे मॉन्टीनेग्रो होगा, ये मैंने पहले ही देख लिया था, etcetera. British had ethnic nationalist struggled to establish their identity. Britishers ने काफी लड़ाई लड़ी थी इस एरिया को ऑक्यूपाई करने के लिए। इनमें से तीनों में से कोई भी बातें सही हैं, ये ऑप्शंस हैं, पहली दूसरी सही है, दूसरी तीसरी सही है, सिर्फ दूसरी या सिर्फ पहली।
मेरी साइकोलॉजी कहती है कि आप ये,
साइकोलॉजी, ओके,
मेरी साइकोलॉजी कहती है कि आप ये वर्ड बोलते हुए थोड़ा सा अटके, इसका मतलब ये इसका आंसर नहीं है।
अच्छा,
और सेकंड ऑप्शन ए में भी आ रहा है, बी में भी आ रहा है, सी में भी आ रहा है, तो मेरे हिसाब से आंसर सिर्फ डी होना चाहिए, ओनली वन। <laughs> मेरी साइकोलॉजी, और इस बार मैं पिछली बार की तरह अपनी साइकोलॉजी की बात बिल्कुल मानूंगा,
D option is only one. शायद दिख नहीं रहा है, कह रहे ऐसा है क्या?
ओनली। अच्छा, ओहो, जोलो चिप पड़ गया हमारा, सॉरी, ओहो, मैं इसको नीचे कहता हूं थोड़ी देर के लिए बच्चों, आप देख लो। हम्म, मैं डी पे जाना चाहूंगा मैम। और बच्चों ने अगर डी ऑप्शन दोबारा पूछा है, इसका मतलब ए, बी और सी ऑप्शन नहीं है। मेरे को दो कारण मिल चुके हैं डी आंसर देने के मैडम। अब मैं कर दूं आंसर? ठीक है, मेरे हिसाब से आंसर डी है।
एक मिनट, ये लोग कहाँ जा रहे हैं? पहले तो अच्छा खासा परसेंटेज था, ये लोग डी पे जा रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
और कितने बच्चों ने कर दिया है वोट?
अभी कुछ साढ़े छह हजार बच्चों ने।
आउट ऑफ नाइन। क्या कर रहे हो, जल्दी नहीं कर सकते हो इसके अंदर भी?
चलिए
करेक्ट आंसर है A,
okay
first and second. D नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ये वाला, ये वाला नहीं है, ये वाला नहीं है बिल्कुल भी, ये तो सब कह ही रहे हैं, सब पता नहीं ओनली वन भी कह रहे हैं, लेकिन ओनली वन कैसे? ये स्लैब्स हैं इसके, भूल गए स्लैब्स क्या होते हैं, इनके वेरियस पार्ट्स बल्कन के, और तीनों के तीनों सही है। मैं अटकी शायद मुझे दिख नहीं रहा था रिफ्लेक्शन की वजह से सर, इसलिए थी, लेकिन वैसे ग्रीक, सर्ब्स, <laughs> मॉन्टीनेग्रो, ये सब इसका पार्ट है, तो ए ही सही होगा, यानी कि first and second is the correct option.
चलो मान लेते हैं मैडम।
गुलाब का फूल तो आना चाहिए, बहुत कम परसेंटेज था। और सेशन को लाइक कर दो, तुम्हें बोल दिया है ashu sir दस के लाइक्स पर एक अनाउंसमेंट करने वाले हैं ना।
अच्छा हाँ, या तो दस के लाइक पे अनाउंसमेंट हो जाएगी या तो जोलो चिप खाने के बाद जो खाएगा वो अनाउंसमेंट।
हाँ, जो चीज आप पहले कर दो, I guess मेरे को लगता है लाइक्स करने बहुत आसान है क्योंकि ऑलरेडी नाइन पॉइंट फाइव के आर वॉचिंग।
चलिए चलो डन। अगला सवाल मैम, बहुत ही इजी सवाल है, छोटा सवाल, आज का पहला सबसे छोटा सवाल आया पढ़ने में।
ओके, easy peasy. Yes,
The compound obtain on reaction of iron with steam, यानी जब आयरन, मैं मैं यहां लिख रहा हूं, जब आयरन जो है ये स्टीम के साथ, स्टीम मतलब होता है मैडम भाप के साथ, पानी के साथ नहीं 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 नहीं, पानी अलग है केमिस्ट्री में, भाप अलग होता है। जब आयरन भाप, मैं आपको नॉलेज के लिए बता दूं, आयरन पानी के साथ रिएक्ट नहीं होता है, वो सिर्फ भाप के साथ रिएक्ट होता है, है ना, because iron के लिए भाप is like भाप। तो बेटा आयरन जो है भाप के साथ रिएक्ट होता है, आपको पता ना यहाँ पे क्या बनेगा, ये बच्चे जानते हैं। नाइनटी पर मैं बोलने वाला था नाइन्टी परसेंट से ऊपर आंसर आएगा, बट कोई नहीं, चलो।
ये आयरन और ये वाला तो I think ये वो है ना, कोरोजन,
कोरोजन से अलग है ये थोड़ा,
जिसके लिए गैल्वनाइजेशन कुछ होती है। बिल्कुल, मैं थोड़ी सी साइंस झाड़ रही हूँ और कुछ नहीं।
अब, अभी इस सवाल से कुछ लेना देना नहीं। चलिए
<laughs> ओके लेट मी सी, ये दोनों चीजें क्यों आ रही है यहाँ पे?
कि ये भी बन सकता है और ये भी बन सकता है।
अच्छा ऐसा भी होता है।
हाँ जी मैम, मैं आपको नॉलेज के लिए बात बता दूं, बच्चों का मेजोरिटी में आंसर गलत है, इसका मतलब है ये क्वेश्चन इनके लिए बड़ा अच्छा है, गुलाब का फूल मिलेगा।
हाँ, ओ ओके सर, देखो मैंने ना F E two O three तो सुना हुआ है, F E two O four कभी नहीं सुना है
यस, F E two O four है कहाँ?
यहाँ।
वो तो F E three O four है।
अच्छा F E three O four ये भी कभी नहीं सुना है, ये भी कभी नहीं सुना है मैंने,
हाँ अच्छा ठीक है, फिर फिर आप science and fun से नहीं पढ़ते होंगे टेंथ में, ठीक है।
मैंने कभी नहीं सुना है एफ ई थ्री ओ। तो मुझे, मैं कर दूं क्या मतलब?
हाँ अच्छा एक सेकेंड, मैं भी ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए हैं, मैं बता देता हूँ।
अच्छा
अच्छा एक सेकेंड, मैं पोल दोबारा लगवा देता हूँ, क्योंकि बच्चों, क्योंकि वैसे भी यार तो देखो, वैसे भी जो तुमने आंसर मेजोरिटी में दिया है वो तो आंसर वैसे भी नहीं है, ठीक है, वो तो आंसर वैसे भी नहीं है, ठीक है।
अच्छा, तो वो तो आप चेंज करेंगे।
चलो नहीं नहीं, जिन्होंने मेजोरिटी में दिया है उसमें तो गड़बड़ी, तो वो तो आंसर वैसे भी नहीं है ना, ठीक है
वो लगवा दो फिर यार बच्चों के लिए। ओके ओके सर, मेरे को लग रहा है ए या डी में से कोई है।
ठीक है
मेरी साइकोलॉजी कहती है कि मैंने कभी भी F E three O four शायद नहीं सुना है, लेकिन ये मतलब दसवीं तक तो नहीं सुना था, मेरे को याद नहीं है, तो मैं इसलिए ए कर रही हूँ, F E two O थ्री।
ठीक है, ठीक है। मैम आप ये आंसर तो आपका गलत है, लेकिन आप ये बात सही हो कि F E two O three सबसे कॉमन आयरन का ऑक्साइड है, लेकिन जब आयरन ऑक्सीजन के साथ और वाटर के साथ दोनों के साथ जब मिलके रिएक्ट होता है तो F E two O three बनता है, जो आंसर होता रस्ट का।
Yes okay, वो भी बनता है। हाँ
ये आंसर तब होता जब रस्टिंग पूछी जाती, यानी आयरन की रिएक्शन पूछी जाती विद ऑक्सीजन एंड वाटर। अब जो होशियार बच्चा है वो जानता है, वो जानता है कि जब आयरन स्टीम के साथ रिएक्ट होता है, कहां गया, जब आयरन स्टीम के साथ रिएक्ट होता है तो F E three O four, madam जो आपने सुना नहीं था ना, वो सबसे ज्यादा बनता है।
हाँ,
लेकिन कब बनता है?
ओ
जब वो भाप के साथ रिएक्ट होता है।
अभी भी दे आर सेइंग बी। हाँ तो बी, ओके,
नहीं, वो एक्चुअली बी इसके हिसाब से दे रहे हैं ना answer. Yes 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 yes, वो मैं समझ गया। लेकिन बेटा मेजोरिटी में पहले आपने, वेरी गुड, मेजोरिटी में पहले आपने जो आंसर दिया था वो ए दिया था, जो कि गलत है।
टेन के वॉचिंग।
अच्छा, अब आप में से मैम थोड़ा सा समय लेना चाहूंगा बिकॉज सवाल अच्छा है।
यस
अब आप में से कितने बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन पे F E three O four का नाम बताएंगे, क्योंकि मैंने इसका नाम आपको बता रखा है, ऑल दो बहुत पहले बताया था, तो अभी जो नए बच्चे जुड़े होंगे उनको शायद इसका नाम नहीं पता होगा, लेकिन आप में से कितने बच्चों को F E three O four का नाम पता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन पे इसका नाम बता दो। हाँ वेरी गुड, नाम आना शुरू हो गया। इसके तीन चार नाम है, कोई भी एक बता दो। नहीं, फेरिक नहीं है, फेरिक नहीं है, फेरिक F E two O three होता है, एफ ई ओ फेरस होता है। No, yes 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 yes, इसका सबसे फेमस नाम जो है वो है iron second and third oxide. इसका सबसे फेमस नाम है iron second and third oxide. Yes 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 yes, ये बच्चे जानते हैं, बिल्कुल सही बात है। नहीं नहीं, फेरिक नहीं है, फेरस नहीं है। वेरी गुड, मैग्नेटाइट तो इसके और का नाम है, चलो मैग्नेटाइट को भी फुल नंबर दे देंगे, लेकिन बेटा एग्जाम में पूछे तो iron second and third oxide इसका पूरा नाम है। आई होप आपको पता हो, नहीं पता हो तो आज पता लग गया है। गुलाब का फूल आ जाना चाहिए, सेशन पे लाइक आ जाना चाहिए। जल्दी से अगले सवाल पे चलते हैं।
मेरा है ना।
चलिए
Which of the following acts would not apply to a company like TISCO?
मैम, ये इसको आयरन की कंपनी है,
बहुत आसान है ये। Tata iron and steel company.
ओ टाटा जी, चलिए yes yes, अरे इंडियन ब्रांड है मैडम, रतन टाटा जी।
Yes. Feeling proud Indian army. अरे सो, इनमें से वो क्या अप्लाई नहीं करेंगे अपनी कंपनी में?
हाँ ठीक है,
Minimum wages act, national rural employment guarantee act, factories act, payment of gratuity act.
लास्ट वाला नाम तो आप नहीं बोल पाए तो मैं कैसे? अच्छा ओके ठीक है ठीक है।
ग्रेचुटी बोलते हैं इसको।
मैम ये क्या है? National rural
Employment guarantee act.
minimum wages act. Ma'am private company ना टिस्को, प्राइवेट limited, तो प्राइवेट लिमिटेड मिनिमम वेजेस देती है।
Yes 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 yes. मुझे नहीं पता।
मैम इसका मतलब बता दो मुझे, बाकी सब बता समझ इस वाले का।
नहीं, मैं मतलब नहीं बताऊंगी। बिल्कुल किसी का भी मतलब नहीं बता सकती।
अच्छा ऐसा है,
बिल्कुल।
अच्छा ध्यान रखिएगा मैडम मेरे सवालों।
यस। अरे तो आंसर पता चलता है मतलब से।
अच्छा अच्छा हाँ फिर ठीक है, फिर ठीक है, ओके ओके।
जल्दी बताओ सर, बच्चे बड़ा अच्छा।
मैम आपको एक बात याद आई कि आज टेडी डे है ना, और आपको याद आई एक बार पहले भी टेडी डे था, एक बच्चा आपको हैप्पी टेडी डे बोल रहा था, हम लाइव ही थे शायद, है ना?
हाँ। <laughs>
हाँ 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 हाँ, हाँ। तो मैंने कहा था कि बेटा टेडी डे मत बोल, अभी घर आऊंगा फाड़ के तेरी सारी रुई निकाल दूंगा, मुझे याद आ गया एकदम से।
आपकी और शांग सर की चल रही थी।
अच्छा उशांत सर की मैं चल रही थी, ठीक है। भाई देखो मुझे इसमें ऐसा लग रहा है कि मिनिमम वेजेस टाटा जी देते होंगे, क्योंकि रतन टाटा जी हैं वो। रतन टाटा जी के लिए एक बार बेटा अच्छी सी स्माइली हो जाए तो मुझे लगता है कि रतन टाटा जी कम से कम पैसा तो देते होंगे। वो गांव के लोगों की बहुत मदद करता है, मुझे पता है, तो ये भी होगा। फैक्ट्रीज एक्ट पेमेंट, अब फैक्ट्रीज एक्ट का मतलब ही नहीं पता मुझे, तो मैं यहाँ पर तुक्का मारना चाहूंगा, ठीक है मैडम,
ठीक है।
मैं फैक्ट्रीज एक्ट पे जाना चाहूंगा। ओहो
बच्चे लिख रहे हैं happy teddy day ma'am. <laughs>
चलो ठीक है,
Sir the correct answer is national rural employment guarantee act, क्योंकि ये तीनों एक्ट्स किसी भी कंपनी को देने ही होंगे।
ओके
ये रूल है, किसी भी कंपनी को ये एक्ट्स देने ही होंगे। लेकिन ये एक ऐसा रूल है जो सरकार ने बनाया है अनएम्प्लॉयड लोगों की एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए, तो इससे किसी भी प्राइवेट कंपनी का कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए बी इसका करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, लग रहा था मुझे वैसे भी सच बोलूं तो।
हाँ, मेरे को लग रहा था कि आपको लग रहा है।
हम्म, वन वन इस टू वन हो गया है, बहुत टक्कर का मुकाबला चल रहा है बच्चों। अच्छा एक बात सुनो, ऐसा नहीं है कि अगर हम टाई हो गया तो कोई चिप नहीं खाएगा, अग-, अगर टाई हो गया तो आधा आधा।
आधा आधा खाएंगे, आधा आधा।
चलो ठीक है, done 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 done. अगले सवाल पे आते हैं। Given figure shows that the current flowing is 3। Ma'am मैं आपको सही बताऊं, ये बहुत सारे बच्चे भी गलत करेंगे देखना सवाल, क्योंकि सवाल ही इतना प्यारा है, इतना लाजवाब।
अच्छा फिर तो मैं
आज ये बनने वाला है क्वेश्चन ऑफ द डे।
ओ
आज ये बनने, मैम आपको पता है मैं रोज क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करता हूं अपने, तो आज बनने वाला ये क्वेश्चन ऑफ द डे, जहां तक मुझे लगता है ये वाला, बाकी क्या पता इससे आगे और अच्छे सवाल हो।
अच्छा
Given figure shows the current flowing is 3 ampere. Ma'am अभी तक क्या होता था कि हम लोगों को ना वोल्टेज गिवन होती थी, तो वोल्टेज के साथ करंट निकालना बड़ा आसान होता था, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज ही गिवन नहीं है, इसके बगैर करंट निकालना है। यहाँ पे चार रजिस्टर्स हैं, find the current flowing through 40 ampere, आपको सॉरी 40 ओम, आपको 40 ओम वाले में से कितना करंट जा रहा है ये पता लगाना है मैडम। चलिए
जब बच्चे गलत करेंगे तो मैं कैसे सही करूँ?
अरे भाई ये तो सही कर रहे हैं वैसे।
आपको पता है इसका आंसर पहले से ही?
आ, हाँ थोड़ा बहुत, यस।
ये वही है क्या, one upon five, one upon twenty?
हाँ बट वैसा कुछ यहाँ नहीं, देखो मैं आपको हिंट दिया जा रहा हूँ, वैसा कुछ करना नहीं है।
हाय, तो मतलब मैं कर दूं या रुकूं?
आप कर दीजिए, बच्चा कर रहा है अपना, थोड़ा बच्चों को टाइम दूंगा मैं, लेकिन इस सवाल में
Find the current flowing through forty ohms. Forty ohms. Current flowing is three A. There are four resistors.
Ma'am ऐसे कुछ ही नहीं होगा, मतलब क्योंकि पूरा एक कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है।
Forty का फोर कर दिया बस। फोर्टी का फोर,
मैम मैं मैं आपको वैसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, यहाँ से तीन एम्पियर करंट आ रहा है तो चार कैसे हो सकता है मैडम?
उससे ज़्यादा कैसे हो गया?
<laughs> मैम ये कोई मशीन है, यहाँ से आलू निकालो वहां से सोलह निकलेगा मैडम, ये कोई मशीन है?
हाय।
<laughs> अरे यार बच्चों, मैडम ने तो यार मोए मोए कर दिया। तीन एम्पियर करंट से मैडम ने चार बना दिया, मैम ने ट्रांसफार्मर बना दिया, ट्रांसफार्मर। चलो आओ बेटा, देखो इस सवाल को समझते हैं, बहुत प्यारा सवाल है, सुनना, सवाल को समझना बहुत जरूरी है। यह सवाल अगर पेपर में आ गया तो याद करो कि दाढ़ी वाले ने सवाल करवाया था। ये हमारे पास तीन एम्पियर करंट है, यहाँ पे हमारे पास पांच ओम है और यहाँ पे हमारे पास बीस है, तो टोटल यहाँ का पच्चीस ओम हो गया बिकॉज सीरीज है। यहाँ चालीस है, यहाँ पे दस है, टोटल हमारे पास पचास ओम हो गया। ओके समझ गए। अब यहाँ का जो रेजिस्टेंस का रेशो है वो कितना है, यहाँ का रेशो है वन इज टू टू। इसका मतलब हो गया कि यहाँ का जो रेजिस्टेंस है वो कम है और यहाँ का ज्यादा है। अब अगर रेशो वन इज टू टू है तो करंट भी वन इज टू टू में डिवाइड होगा, लेकिन उल्टा होगा, जहां का रेजिस्टेंस ज्यादा होता है वहां पे करंट कम होता है, जहां पे रेजिस्टेंस ज्यादा होता है वहां पे करंट कम होता है। तो अगर यहाँ पे तीन एम्पियर है और इसके हमें वन इज टू टू के टुकड़े करने हैं, तो क्या ऐसा कहना ठीक होगा कि तीन एम्पियर में से दो एम्पियर करंट ऊपर चला जाएगा और एक एम्पियर नीचे आ जाएगा? ऑब्वियस सी बात है, दो दो एम्पियर तो हो ही नहीं सकता। देखो तीन एम्पियर है, बराबर रेजिस्टेंस अगर होता ऊपर और नीचे तो डेढ़ एम्पियर और डेढ़ एम्पियर हो जाता, समझ रहे हो? अगर ऊपर और नीचे बराबर रेजिस्टेंस तो डेढ़ एम्पियर डेढ़ एम्पियर। अब डेढ़, अब ऑप्शन में डेढ़ तो है नहीं और ऑब्वियस सी बात है रेजिस्टेंस भी बराबर नहीं है, तो ये तो पक्का है कि एक दो एम्पियर होगा, लेकिन जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है उसमें करंट कम होता है, तो आंसर एक एम्पियर आ जाता है।
तो ये देखो इनका तो कुछ गलत है, इनका भी
कितना? हाँ तो मैं तभी तो मैं कह रहा हूँ सवाल खतरनाक है मैडम। मैंने आपको क्या बोला कि मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन, अच्छे ये सवाल
रिपीट भी कह रहे हैं बच्चे, एक बार कर दो, थोड़ा सा समझा दो।
मैं दोबारा समझाता हूँ, चलो क्वेश्चन लाजवाब है, आओ समझो।
थर्टी सेवन कितने एक आया आंसर?
क्या आंसर वन एम्पियर है,
तो थर्टी सेवन परसेंट
37% बच्चों ने बी आंसर दिया है, विच इज वेरी गुड। आओ दोबारा समझते हैं यार, ये क्वेश्चन मैं आपको कह रहा हूं ना, क्वेश्चन ऑफ द डे बन गया है। ऊपर का रेजिस्टेंस है 5 और 20 25 ओम और नीचे का बन गया है 50 ओम। समझो कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन है। अगर ऊपर और नीचे दोनों का रेजिस्टेंस सेम आता तो यहां से 3 एम्पियर करंट आ रहा है, 1.5 चला जाता ऊपर, 1.5 चला जाता नीचे, बट सेम तो नहीं है। अब अगर सेम नहीं है तो इसका मतलब है करंट इक्वल डिवाइड नहीं होगा। अब ऑप्शंस देखो, आप ऑप्शंस देखो, कहां गया ऑप्शन देखो, 3 एम्पियर आंसर हो नहीं सकता, 4 एम्पियर मैडम ने कर दिया लेकिन हो नहीं सकता, तो बचा 1 और 2 ही, इनमें से कोई एक आंसर होगा। अब क्योंकि आपसे 40 ओम वाले के अक्रॉस पूछा है तो नीचे वाले हिस्से में करंट कम जाएगा, तो अगर ये 3 एम्पियर है तो 2 एम्पियर ऊपर निकल जाएगा और 1 एम्पियर नीचे निकल जाएगा। समझ गए क्या? यानी अगर ये क्वेश्चन एमसीक्यू नहीं होता तो आप इसे सॉल्व नहीं कर पाते क्योंकि वोल्टेज चाहिए, लेकिन क्योंकि ये एमसीक्यू है हमने ऑप्शन से पता लगा के बिना वोल्टेज के इसको सॉल्व कर दिया। गुलाब का फूल आना चाहिए। सर जिम छोड़ दिया क्या? भाई मोटा लग रहा हूं क्या? नहीं नहीं नहीं, जिम नहीं छोड़ा भाई, तबीयत खराब थी, आज नहीं गया बस। चलो डन है, बहुत प्यारा। एक बच्चा क्या लल्लू सवाल, लेकिन परसेंटेज देख लो, 44% बच्चों ने इसका आंसर सिर्फ बी दिया है।
वो भी अब हुआ है जब आपने बोलना स्टार्ट कर दिया था।
क्वेश्चन ऑफ द डे बन जाता है, question of the day, O X O sorry Q O D. चलिए मैम आगे।
ओके, पानी।
ओ हाँ पानी पीता हूं मैं।
Monica is reading an abstract written by Tarabai Shinde ji.
Okay,
Which of the following is most likely to be the central issue of this text? यानी कि वो ताराबाई शिंदे की लिखी हुई किताब पढ़ रही हैं, तो उनका क्या मतलब, वो किस बेसिस पे किताबें लिखती थी? रिलीजियस इंडोक्ट्राइनेशन बाय प्रीस्ट, जो, अ, अट्रैक्ट करते हैं ना प्रीस्ट लोग कि हमारे रिलीजन अपना लीजिए, हमारा कर लीजिए। Miserable lives of farmers in debt, कि जो भी, अ, फार्मर्स हैं वो उधार की ज़िंदगी कैसे जी रहे हैं और कैसी उनकी लाइफ होती है। Plight of upper caste Hindu widows, कि अपर फैमिलीज में जो भी विडोज औरतें होती हैं हिंदू में, उनकी लाइफ कैसी होती है, या फिर फैक्ट्री में चिल्ड्रन को कैसे एक्सप्लॉइट किया जाता है उसके ऊपर। इनमें से किस बेसिस पे ताराबाई शिंदे जी लिखती है? मेरे को भी कोई सवाल नहीं आंदा थोड़ा।
ताराबाई शिंदे।
टेन के व्यूअर्स की बात नहीं की थी, टेन के लाइक्स की बात की थी। लाइक्स बोला है, लाइक करो सेशन को, लाइक।
अच्छा, upper caste Hindu widows, Tarabai, Tarabai Shinde, Tarabai Shinde, sorry Tarabai, ओ सॉरी थाराबाई तो जोगिंदर है, Tarabai Shinde ji.
Tarabai
Okay, exploitation of children by factory, ये तो अच्छा कॉज है।
सारे कॉजेज हैं
अच्छा, अपर कास्ट हिंदू विडोज का भी कुछ कॉज था।
किसी ना किसी के।
Miserable lives of farmer in debt. Ma'am chapter का नाम क्या है?
प्रिंट कल्चर।
भाई बस आपने ही हेल्प कर दी मेरी। अगर ये प्रिंट कल्चर है तो ये नहीं होगा और ये नहीं होगा,
वैसे एक मिनट, वैसे ये सभी के ऊपर है। वैसे
पर प्रिंट कल्चर चैप्टर है ना।
सर प्रिंट कल्चर में अलग अलग लोगों के बारे में बात की गई।
हाँ तो मैं नहीं सुन रहा आपकी।
अच्छा okay, your choice, your choice.
<laughs> मैम ने, मैम ने, मैम ने पूरा कन्विंस किया है मुझे।
उधर मत देखो।
तो फार्मर भी नहीं होंगे मुझे लगता है, क्योंकि ये प्रिंट कल्चर के ऊपर है और फैक्ट्री में बहुत सारे बच्चों को काम पे लगाया जाता होगा, तो मैं डी आंसर देना चाहूंगा।
<laughs> मैं कन्विंस करने की कोशिश पॉजिटिवली कर रही थी। हर बार बीवियां गलत नहीं होती हैं।
यार इसका मतलब आज हम सवाल मुश्किल लेके आए हैं।
ऑफ कोर्स, लेकिन नहीं, बच्चों ने कर दिया, उनको पता है, मतलब उनको याद है। तो yes, according to Tarabai Shinde ji, वो लिखती थी upper caste Hindu families widows औरतों के बारे में कि क्या क्या प्रॉब्लम्स वो फेस करती हैं। तो बड़े ही उत्साह के साथ ashu sir ने कहा कि मैं कन्विंस करने की कोशिश कर रही हूँ।
अरे बहुत प्यारा सवाल है, बच्चे 100% पोल पे आंसर देंगे, देखना रिकॉर्ड बनेगा। Which of the following can show addition reaction? इनमें से कौन एडिशन रिएक्शन शो करता है? इनमें से कौन एडिशन रिएक्शन शो करता है?
मतलब
इनमें से ऐसा कौन है जिसमें कुछ ऐड हो सकता है बिना किसी के कुछ जाए, सिर्फ ऐड हो सकता है।
अच्छा,
यस, अब आप ये मत कहना कि शराब है तो पानी ऐड हो जाएगा उसमें, ऐसी बातें नहीं करनी है मैडम।
शराब कौन सी है?
अच्छा आपको ये नहीं पता शराब कौन सी? ओके चलिए कोई बात नहीं मैडम।
ना पीते ना फॉर्मूला पता।
हम्म,
C two H six C H three. ऐसे यार उनके नाम भी तो लाया करो।
मैं नाम दे देता हूं आपको।
दो एक बार।
इसका है इथीन, इसका है इथेनॉल, इसका है इथेन और ये है हमारे पास प्रोपेन।
हाँ, मतलब अल्कोहल है।
मैंने आपकी अब हेल्प कर दी है।
इसकी भी ऊपर नीचे है ऑप्शंस देख लो।
अरे यार आप बेटा ए बी सी डी समझा, मैं बोल दो आप इनको ऐसे समझें, ए बी सी डी, आप ऐसे समझा करो यार, समझा करो।
ए बी सी डी समझिए, आप इसको बी कर दीजिए, सी। हाँ यार समझ जाया करो।
चलो
लक्ष्य भैया ओपी
चलिए
सर मेरे को बिल्कुल भी नहीं आता है तो मैं कर दूं?
एक सेकेंड कर दो मैडम। चलो अभी मैंने आपको हिंट भी दिया था कि शराब को मत चुन लेना आप, क्योंकि पानी थोड़ा डालना है।
ये शराब है, मुझे अभी भी नहीं पता कितना लिखा है आपने।
हाँ इथेनॉल, ऑल, अल्कोहल, ऑल, लॉल हो गया मैडम। सुनो भाई, आप सबको पता है कि addition reaction is only for unsaturated add.
मैं पता है पहले वाला सोच रही थी वैसे।
Addition reaction is only for unsaturated, क्योंकि उनमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड होता है जिसको तोड़ सकते हैं और तोड़ के उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो भी सिर्फ 61% आया। देखो मैंने कितनी उम्मीदों से कहा था कि 100% आंसर आएगा, क्योंकि बहुत आसान सवाल है और आप सबको पता है कि यार जो इथीन है ये एक अनसैचुरेटेड है, इसमें एडिशन रिएक्शन हो सकती है, तो ए आंसर हमारा हो जाता है। चलिए मैडम आ जाइए, अभी भी स्कोर बराबर चल रहा है, बहुत कांटे की टक्कर चल रही है, सब हार रहे हैं बुरी तरीके से।
Tremble therefore tyrants of the world, tremble before the virtual writer. मुझसे मतलब मत पूछना क्योंकि इसका मतलब ही पूछा जा रहा है कि पहली बात तो ये लाइन लिखी गई थी मर्सियर जी के द्वारा। ये क्या हुआ?
अच्छा सॉरी मैम, मुझे रीलोड करना पड़ेगा।
कर दीजिए। मैं
ठीक है,
मर्सियर जी के द्वारा, तो इनमें से वो क्या बोल रहे हैं इस स्टेटमेंट में, क्या समझा रहे हैं? अब मैं स्टेटमेंट नहीं समझा सकती क्योंकि उससे पता, मतलब उसका मतलब ही पूछ रहे हैं।
ये इंग्लिश तो पढ़ दो,
इंग्लिश पढ़ दो। इंग्लिश है, rulers often attack the writers in order to maintain their power over people.
ये सही है।
The spread of print culture would bring down the spirits of intellectual writers. Printing of books had the potential to bring an end to despotism. Cruel leaders needed to reflect upon their actions. Hindi बताओ, हिंदी भी बतानी है,
अभी आप कहते हैं आंसर मिल जाएगा।
मतलब इसका मतलब इसमें से बताना है।
हाँ हिंदी बता, हिंदी तो समझ जाऊंगा मैं,
समझ गए ना आप तो, इंग्लिश आपको बहुत अच्छी आती है। सर इसमें अभी तक बच्चों ने ही बहुत कम परसेंटेज किया है। ये फिर वो हट गया वैसे जैसे पहले था।
वो मैं कर दूंगा अभी इस आंसर के बाद।
ठीक है चलो भाई बताओ।
Tremble therefore tyrant of the world, the tremble before.
Before the virtual writer, print के ऊपर ही बात की गई है, धीरे धीरे परसेंटेज बढ़ रहा है। टेंथ का प्रिंट कल्चर का सवाल है। नाइन के लाइक्स हो गए हैं। अभी तुम बहुत टाइम बात कर रहे हो तो भैया ये तो Jolo Chip Challenge के बाद ही होगा, तुम लोग चीटिंग करते हो तो करते ही नहीं है ना अभी तक।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, जो वादा करना है वो निभाना पड़ेगा। अभी कर देंगे बिल्कुल।
बारह हजार बच्चे बैठे हैं, ग्यारह कुछ।
मेरे हिसाब से पहला वाला तो कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। The spread of print culture would bring down the spirits of intellectual writers. मुझे लगता है ये सही है, क्योंकि जो प्रिंट कल्चर आएगा, जो असली राइटर है, आज जैसे आजकल कोई भी किताब छाप रहा है, मैं भी जाना चाहूंगा मैं। ओहो,
सर अकॉर्डिंगली डेस्पोटिज्म का मतलब आपको पता है वैसे? डेस्पोटिज्म
जैसे कोई इंसान बहुत डेस्पो होता है किसी चीज को लेके,
एब्सोल्यूट रूल, बेसिकली हमारे एसएसटी में इसको मोनार्की भी कह सकते हो, लेकिन एक्चुअली एब्सोल्यूट रूल। तो printing of books had the potential to bring an end to despotism, इसका मतलब ये था, ये पॉजिटिवली यहाँ पे कहना चाहते थे कि प्रिंट कल्चर एक पॉजिटिव इंपैक्ट भी डाल सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऑलरेडी नेगेटिव इंपैक्ट की बात की जा रही थी कि कल्चर चेंज हो सकता है, रीजनल डिफरेंसेस आ सकते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा।
ठीक है समझ गया मैं, मतलब मैं कुछ समझा नहीं लेकिन मैं समझ गया।
बच्चों को सुनिए।
चलिए चलिए ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं।
Uh, a plotting compass is placed near the south pole of the bar magnet. The pointer of the plotting compass will point away from the south pole, point parallel to the south pole, point towards the south pole, point at right angle to the south pole. हाँ जी मैम, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। कह रहे हैं प्लॉटिंग कंपास को अगर हम लोग साउथ पोल के पास रखें तो वो इनमें से कहाँ अलाइन होगा?
ऐसे एन और एस ऐसे
हाँ चलो ऐसे कह लो।
ऐसे ही होता है ना बार मैग्नेट, ब्लू और रेड। तो कंपास को अगर हम प्लेस करते हैं साउथ पोल के पास, the pointer of the plotting compass will point away from the south pole. ये मेरे को पता ही नहीं, तो कंपास क्या करते हैं मुझे पता ही नहीं।
कंपास जो डायरेक्शन नापने के काम आता है।
I know वो वो मुझे पता है, मतलब वो मुझे पता है कि साउथ पोल से दूर जाएगा, साउथ पोल के पैरेलल रहेगा, साउथ पोल के पास जाएगा।
हाँ हाँ
तो ये कोई थियोरी होगी ना इसके पीछे, है ना? कि पता होना चाहिए मुझे।
पता होना चाहिए आपको। <laughs>
<laughs> पता होना चाहिए मुझे।
हाँ मैम वैसे आपको मैं बात बता दूं, ये बहुत आसान सवाल है वैसे तो, पर बच्चों का भी आंसर 55% है क्योंकि ये नया सवाल है शायद बच्चों के लिए, तो गुलाब का फूल तो दे ही दो।
हाँ सर, आज तो मुझे कोई भी तुक्का नहीं लग रहा है। पॉइंट अवे फ्रॉम, कोई लॉजिक तो नहीं है?
है क्यों नहीं है?
लॉजिक भी है।
अरे क्यों नहीं है?
अच्छा, science is based on logics.
science में तो साइंस में लॉजिक कैसे नहीं?
Yes,
SST थोड़ी ना पढ़ रहे हैं हम।
बिल्कुल। Point away from the south pole, south pole से दूर। हाँ, पैरेलल टू, मेरे को सब ये मतलब फिगर का कोई लेना देना नहीं है। मतलब पैरेलल कैसे, मतलब ये
<laughs> मैं वो तो फिर आंसर बदल जाएगा ना।
अच्छा आंसर पता चल जाएगा।
हम्म
तो मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे पता नहीं बी और सी में से क्यों लग रहा है कि अवे नहीं होगा, पैरेलल होगा या टुवर्ड्स होगा। तो मैं पैरेलल पे जाना चाहूंगी।
ठीक है, बट सी इज दी वैसे
गलत है? हाय रब्बा,
करेक्ट आंसर। आओ बच्चों समझ ले जिन्होंने, क्योंकि देखो आप सिर्फ 50% बच्चों ने इसका आंसर सही दिया है, तो आओ एक बार इसका आंसर को समझ लेते हैं। ये अगर हमारे पास एक बार मैग्नेट है और अगर मैं इसके साउथ पोल के पास एक कंपास को रखता हूं, तो आप सबको पता है कि जो, जो मैग्नेटिक निडल होती है, निडल, उसका जो पॉइंटर होता है वो नॉर्थ पोल होता है और जो उसकी टेल होती है वो साउथ पोल होती है। तो नॉर्थ से जो हमारा मैग्नेट का जो निडल है, जिसका जो नॉर्थ पोल होगा, वो साउथ की तरफ अट्रैक्ट होगा ना कि नहीं? तो क्या पूछा हुआ है देखो, south pole of the bar magnet, the pointer of the plotting compass will point towards the south pole? Yes, क्योंकि जो पॉइंटर है वो साउथ पोल के तरफ पॉइंट होगा, तो आंसर यहाँ पे बी नहीं होता है, आंसर यहाँ पे सी होता है। C is the correct answer. समझ गए? अच्छा, कल सुबह यानी wake up with ashu sir में हम लोग सैंपल पेपर कर रहे हैं। अब हम एक सैंपल पेपर की सीरीज शुरू करेंगे जिसमें हम, क्योंकि बेटा देखो सैंपल पेपर करना बहुत जरूरी है। जो भी हमारे कंप्लीट रिवीजन है, complete physics, complete chemistry, complete bio, उसको अब हम लोग पेपरों के टाइम पे भी शुरू करेंगे, बीच में एक दो सेशन और लेंगे। लेकिन अब हम सुबह सात बजे wake up with ashu sir में, जो कि हमारी छह दिन हो गया, कल सातवां दिन होगा, उसमें हम आप लोगों से सैंपल पेपर मंगवाए थे, आप सबको मेल, अ, टेलीग्राम पे मैसेज किया था और, अ, कम्युनिटी पोस्ट भी था, बहुत सारे पेपर आ गए। उनमें से एक अच्छा सा पेपर जो कि स्कूल का ही पेपर है, कल हम लोग सुबह सात बजे कर रहे हैं। चलिए मैडम आ जाइए।
सर एक सेकंड,
हाँ जी, जो हमारा, अ, एजर्शन और रीजन, ओ सॉरी यार, वन इज टू वन हो जाता है, अ, आशु और रीमा का स्कोर।
अभी तीन सवाल बचे हैं बस, तीन सवाल बचे हैं, एक मेरा, नहीं दो मेरे, एक आपका।
चलिए डन है, ठीक ठीक है,
Uh, Raghu was an Indian farmer during the 1950s. Which of the following institutional reforms would he have witnessed in the 1950? कुछ रिफॉर्म लाए गए थे एग्रीकल्चर सेक्टर में in 1950, that is after independence. वो क्या-क्या थे? Package technology being used in agriculture, अब पैकेज टेक्नोलॉजी आने वाली है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना निकाली गई है, अ, ग्रामीण बैंक्स बनाए गए हैं, या फिर जमींदारी सिस्टम को हटा दिया गया है। आई थिंक पोल चेंज नहीं हुआ, आई थिंक पोल चेंज नहीं हुआ है, पता नहीं,
या हैंग हो गया।
पता नहीं।
मेरे हिसाब से, अ, ग्रामीण बैंक्स तो, अ, मुझे यह बताना है कि 1950 में इनमें से किसानों के लिए क्या लाया गया था,
राइट,
तो इनमें से ऐसा कुछ है जो 1950 के बाद लाया गया था, पहले भी हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है सर, आगे पीछे दाएँ बाएँ।
अच्छा, package technology being use in agriculture थोड़ा बाद में आई होगी मुझे लगता है। ये किसान क्रेडिट कार्ड भी मुझे लगता है बाद में आया होगा, बहुत बाद में आया होगा। तो ये दो ऑप्शन नहीं है। ग्रामीण बैंक हो सकता है या जमींदारी सिस्टम हटाना हो सकता है। तो ग्रामीण बैंक मुझे लगता है ये भी थोड़ा बाद में आया होगा, बिकॉज देश आज़ाद हुआ था 1947 में। तो बैंक, तो, तो मैं जाना चाहूँगा डी पे।
महेंद्र बाहुबली।
अब तो मुझे यार करना है। ये एग्रीकल्चर चैप्टर का है, एग्रीकल्चर चैप्टर का है और डी सही है।
महेंद्र
एबोलिशन ऑफ जमींदारी सिस्टम सबसे पहले किया गया था आफ्टर ब्रिटिशर्स जब चले गए थे। तो <laughs>
बच्चे कह रहे हैं टाइटल में हमने जॉली चिप लिखा है।
हाँ मैंने भेजा है, ग्रुप पे भेजा है, वही भेज रही थी मैं।
हमने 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 टाइटल पे लिखा है जॉली चिप, और मैडम आज से खाने के बाद जॉली होने वाली है बिल्कुल। चलिए डन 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 डन, चलिए।
आपका ये सही हुआ है, मैं सदमे में चली गई हूँ।
पर मैम मैं आपकी हेल्प करूंगा बिल्कुल, मैं आप मैं आप फिर भी आधा खाऊंगा आपके लिए, मैं खा लूंगा मैडम आधा आपके लिए।
रहने दो सर, नहीं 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 आपको नहीं खाना। हाँ ओके।
चलिए डन है,
वैसे ही पूरा कौन खाने वाला है जो हारेगा? पूरा खाना पड़ेगा क्या?
यस आधा मैं खा लूंगा, आधा मैंने अपने बर्थडे पे मुझे बच्चों ने खिलाया था अपने।
अच्छा खा के दिखाओ कोई पूरा। उसके बाद क्या हुआ था? आंखें लाल, मुंह लाल और सुबह क्या क्या।
<laughs> चलो डन।
चलो आपकी बारी है।
अगला सवाल आता है, पोल चेंज कर दीजिए, पोल चेंज कर दीजिए।
The magnetic lines of force inside a current carrying solenoid are.
कह रहे मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स जो होती है इनसाइड करंट कैरिंग सोलेनॉइड जो होती है वो क्या होती है? ये तो बहुत आसान सवाल है। Along the axis and parallel to each other, perpendicular to the axis and equidistant from each other, circular and do not intersect each other, circular at the end but they are parallel to the axis inside the solenoid. जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए।
Sir D है,
ये क्वेश्चन पुराना है लेकिन थोड़ा सा अलग भाषा में है।
डी है, मुझे डी लग रहा है।
मैम फिर अभी दो मिनट रुक जाओ,
डी तो नहीं है मतलब है यार, मेरे को ऐसे पिक्चर से याद आ रही है। सोलेनॉइड तो हमें बचपन में बनवाते भी थे। और आज तो मैं बड़ी लल्लू साउंड कर रही हूँ, कितनी बार तो मैं सही सही भी दे देती हूँ, आज मेरे से दिए ही नहीं जा रहे। अलोंग द एक्सीडेंट, थोड़ा ड्राइंग तो बना दो उसकी। ऐसे तो नहीं होता,
क्या ऐसे नहीं होता, बना बना के बड़ा हुआ मैडम सोलेनॉइड, ऐसे ही होता है।
ऐसे तो नहीं होता।
जल्दी कर दो मैडम, अब आप कर सकते हो। एक सेकंड रुकना, एक सेकंड रुकना मैम। एक बार मैं बच्चों को कुछ बताना चाहूंगा। बच्चों एक बार ध्यान रखना, यहाँ पे इनसाइड पूछा है, इनसाइड वर्ड पे ध्यान दो। पिछली बार भी आप लोगों ने यही गलती की थी, जब ये क्वेश्चन कराया गया था तब वॉर नहीं चल रही थी। इनसाइड पे आपको ध्यान देना है बच्चों, इनसाइड वर्ड सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे।
डन, डी। <laughs>
मैं इसके बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ, सुनो सुनो सुनो, मैं इसके बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ बच्चों।
मैं हार गई।
सबसे पहली बात तो अगर पूछा होता कि ओवरऑल मैग्नेटिक फील्ड कैसे होती है, तो पहली बात तो सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो अंदर यूनिफॉर्म होती है।
अंदर यूनिफॉर्म होती है, बाहर जाने के बाद वो सर्कुलर हो जाती है। लेकिन आपसे सिर्फ और सिर्फ इनसाइड पूछा है। अब अगर सिर्फ और सिर्फ इनसाइड पूछा है, इनसाइड, तो इसका मतलब आंसर क्या होगा? Along the axis and parallel to each other, perpendicular. अच्छा, एक्सिस का मतलब ये एक्सिस होता है, ऑब्वियस सी बात है, तो डी आंसर नहीं हो सकता, सी भी नहीं हो सकता। यहाँ पे सर्कुलर एट द एंड बोला है, ये ओवरऑल होता तो ये डी आंसर नहीं है, आंसर यहाँ पे ए हो जाता ओवरऑल।
मैंने ओवरऑल ही सोचा है, इनसाइड नहीं सोचा।
सर अभी रुक जाओ मैडम, अभी रुक जाओ, उशांक सर को बुलाएंगे, थोड़ा सा उशांक सर भी खाएंगे, थोड़ा सा मैं भी खाऊंगा, लेकिन ज्यादा वाला हिस्सा आप खाओगे।
लास्ट सवाल दे देते हैं
लास्ट सवाल देते हैं, चलो आओ।
आपको, इसमें से बताना है कि इंडिया में करेक्टली मैच पेयर कौन सा है। प्रिमिटिव कल्टीवेशन को अलग अलग नाम से पहचाना जाता है अलग अलग स्टेट्स में, uh, तो इनमें से सही कौन सा दिया हुआ है?
ठीक है, ठीक है, आप उशांक सर को बुला लो।
ये बेटा ट्रिकी हो सकता है सवाल, क्योंकि हम सब लर्न नहीं करते हैं, इसीलिए तो आपको आ, करना है ये कि कौन सा सही है इसमें से।
अच्छा
ये देखने आ गए हैं मौत का नजारा देखो।
<laughs> मुझे लग रहा है कोमा, अच्छा सही है, कोमान कर्नाटका, खील खिल आंध्र प्रदेश, कुमारी झारखंड और धैया। सर पहली बात तो आज का स्कोर सुन लो आप, टू इज टू वन है सिर्फ दस दस क्वेश्चंस में। धैया
क्या हमको मत बताइए।
ढैया मध्य प्रदेश। मैम वैसे मैं जीत चुका हूं तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, मैं आंसर ए पे जाना चाहूंगा।
<laughs>
<laughs> अब तो अब तो भाई कुछ ज्यादा ही जीत गया हूं मैं। ओहो,
ओह my God, बोला था ना सेशन से पहले कि टाइम वेस्ट मत करियो, वो मैंने बस सोच लिया। आज मैंने जल्दी जल्दी आंसर किए हैं वैसे, तभी एक भी सही नहीं हुआ, एक ही सही हुआ है।
मैं वीडियो बनानी है कि नहीं?
केड़ी वीडियो?
लेकिन आज हम पूरा खाएंगे।
अच्छा हाँ, वीडियो बना दियो यार मेरे स्टोरी के लिए, इंस्टाग्राम पे डालेंगे, इन बच्चों को भी ले लेंगे।
हाँ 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 हाँ,
तो, तो आशु बना देगा खाते खाते।
आ जाओ सर।
मैं हार गई।
सर हम हम सबको खाना है थोड़ा थोड़ा, रीमा मैम ज्यादा खाएंगे और बच्चे कह रहे थे कि उशांक सर को भी खिलाओ।
मैं अरे
आ, देखो उशांक सर आज बने भी जोलो चिप हुए हैं।
<laughs>
आओ सर आओ।
सर इधर तो आओ।
सर ने पूरा वो डेंजर कलर पहना है। इकलौता मेरा सवाल जो सही हुआ था वो यही हुआ था, डेंजर कलर वाला, और सर वही आ गए पहन के।
ओ my God
यार अब तो लाइक कर दो यार सेशन, अब तो लाइक कर दो, मैं जोलो चिप खाने लगी हूँ, कम ऑन।
मैम इस पे लिखा हुआ है,
अरे वहीं से बना दियो सर।
मैम इस पे लिखा हुआ है एनी लास्ट वर्ड्स। सर आओ, अरे आओ तो सर, सर थोड़ा बहुत खा लेना सर।
मैं नहीं खाऊंगा, मैं नहीं खाऊंगा सर।
अरे सर बहुत टेस्टी होता है ये, बहुत टेस्ट।
सर आप मत खाना, मतलब ना ही खा, मैं खाऊंगी।
सर देखो जो चैलेंज है वो चैलेंज है, ये मैम को ही खाना चाहिए।
हाँ Yes, challenge is challenge.
Challenge is challenge, ये मैम मैम खाएंगी और हम क्यों खाएंगे भाई?
ये पिछली बार भी ऐसे टूटा फूटा निकला था
ना हमने खेला ना हमें खिलाया गया और हम खाने आ जाए।
चलिए
ये ये सारे जो हैं, मैं आप बच्चों को एक बार दिखाना चाहूँगा, दूर से देख लो बेटा, ये यहाँ पर देख लो, ये ऐसे, ये पूरा जोलो चिप हमने आपको एक बड़ा टुकड़ा है और बीस छोटे टुकड़े हैं, तो ये मैम खाएंगे।
और इसकी स्मेल कितनी है, मतलब
मैम ये वाला।
नहीं इसकी ना जैसे वो होती है ना लाल मिर्च, वो साबुत कुटी हुई जो होती है।
मैम देखो, मैं अच्छा मैम, लेकिन मेन बात तो ये है कि आपको खाने के बाद मेन अनाउंसमेंट करनी है। मैं उस अनाउंसमेंट की डेट पूछ लेता हूँ आपको। खाने के जस्ट बाद
मैं खड़ी नहीं हो पाना है, मैं
मैं
अच्छा एक सेकेंड,
नहीं कर पाना है,
sir sir
आज वैसे कौन सा डे है बेटा? वो टेडी डे, रोज day, कौन सा डे होता है आज?
teddy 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 day.
Teddy day आज।
हाँ
ओके, तो सर ये टेडी डे वाले दिन आज मैम को आप क्या खिला रहे हो? अरे मुझे कोई नहीं तोड़ पाएगा, मैं नहीं खा रहा भाई, ये मैं नहीं खा रहा, मेरे बच्चों के पेपर बाकी हैं। रुक जाओ अभी, अभी रुक जाओ मैम, अभी रुक जाओ, ashu sir को आने दो।
मेरे नहीं है।
शेयरिंग is caring, तू आ जा बेटे, इसके घर भेज दो।
अर्धांगिनी, अर्धांगिनी, अर्धांगना को बुलाओ, अर्धांगना।
नहीं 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 बेटा, अगर उल्टा होता तो।
सर तारीख क्या, जल्दी बताओ।
हाँ जी
मैंने लगता है माइक में बहुत तेज बोल दिया था।
क्या?
हाँ जी सर, नहीं नहीं सिक्सटीन नहीं, सिक्सटीन नहीं सर।
हम्म, बहुत बच्चे देख रहे हैं।
सर आपको मैं बताऊं, मंडे कर लो, संडे को।
अच्छा चलो तब तक हम एक बात बता देते हैं बेटा, कल भी बहुत सारे इवेंट्स हैं आप लोगों के। कल इंग्लिश और बायोलॉजी का एक इवेंट है, दो इवेंट्स हैं कल।
18 कर लो ना, संडे है।
ठीक है।
And secondly most important event Monday साढ़े आठ बजे भी आ रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट pyq science class 10 के, ठीक है ना? चलो।
मैं
खा, अब ये एडवर्टीजमेंट के बदले अपनी इनको खाना पड़ेगा एक पीस।
अरे चलो मत आना भाई मेरी क्लास में,
मैं मैं आपको देखो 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 मैं
<laughs>
तो मेरा क्या जा रहा है
आपको मैं आपको बताता हूँ ये कितना इजी होता है खाना। देखो मैं आपको बताता हूँ, इसको दवाई की तरह खाना होता है,
प्लीज don't. हाँ मैं खा लूंगी, you don't give me.
तो सारा खाएंगे मैम।
हाँ मैं खा लूंगी।
दवाई की तरह निगल जाओ मैडम,
वो अंदर ही पेट में कुछ कर देता है भाई, पता नहीं क्या। चलो I am eating, this is the piece पहला।
बस बस आंख में मत लगाना इसके बाद।
हाँ ओके।
तालियां तालियां हैं, खा खा।
इसको चबाओ मैम, आवाज आनी चाहिए, आवाज आनी चाहिए।
खा गया मुंह मेरा।
देखो मैं आपको बताता हूँ कितना आसान है। देखो ये लिया सर, आपको भी करना है अभी ये।
अरे मैम बाय,
ये देखो ये चिप्स का पैकेट लिया है, नहीं नहीं ओए अटक गए। चबाना बेहतर है मेरे हिसाब से बेटा, निकलना नहीं।
ओ यार
ओहो मजा आ गया,
पूरे गले में हो रहा है, पूरे गले में चल रहा है यार।
मैं मजा आ गया। एक पीस और खा लो, चलो बस लास्ट
यार ये ज्यादा हो रहा है।
लास्ट खा लो। ओहो
भी जोलो चिप खा लग रहा है, ओवर एक्टिंग कर रहे हो कि जोलो चिप नहीं है।
बहुत ही स्वादिष्ट है यार ये तो। सर आप कहाँ चले गए?
मैं नहीं खा रहा सर,
मैम आंख मत लगाना बस,
तो गले में अड़ गया है।
बस रहने दो, कैंसिल। बच्चों यहाँ पे ये ना हो हमारे एसएसटी क्लासें बंद हो जाएं।
हाँ, बस रहने देते हैं यार, इसको हम अगली वॉर के लिए बचा के रखते हैं। कितना महंगा आता है क्या ये?
सर ज्यादा महंगा नहीं आता है, थोड़ा सा खा लो सर।
खा रहा सर।
आप कुछ खा सकते हैं, पानी वानी?
नहीं आपको अनाउंसमेंट करनी है सत्रह तारीख को।
तो बच्चों बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है,
हाँ। मैम आपको करनी है।
बहुत बड़ी अनाउंसमेंट ये है कि वॉर आज जोलो चिप वॉर थी और अब जो वॉर होने वाली है वो होने वाली है ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन, यानी कि आप लोगों का सहयोग उसमें बहुत ज़्यादा रहने वाला है।
वर्सेस
हमारे ऑफलाइन के बच्चे आपको यहाँ स्क्रीन पे दिखेंगे विद ashu sir, और आपको उनके साथ लड़ना है पोल के थ्रू। मैक्सिमम पोल जिसका होगा मतलब वो लोग जीतेंगे, या उनका आंसर सही होगा तो वो जीतेंगे। वो पूरे रूल्स आपको सेम डे समझाए जाएंगे। और ये होने वाला है सेवनटीन्थ ऑफ फेब को।
हाँ सत्रह तारीख।
डेट एंड टाइम, डेट तो बता दिए, टाइम आ जाएगा आपको फीड में। हाँ बस।
हाँ मैं आपको बता देता हूँ, पिछली बार भी आपने ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन को बहुत ज़्यादा प्यार दिया था और ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन सेशन में क्या होता है कि हम लोग अपने ऑफलाइन के दो सबसे बेहतरीन बच्चों को लेके आएंगे और हमारे यहाँ पे ऑनलाइन के और बेहतरीन बच्चे हमारे साथ तो होंगे ही। तो कंपटीशन में क्या होगा, ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन में क्वेश्चन पूछा जाएगा, अ, ईमानदारी से सेशन होता है। पिछली बार वाला देखना बड़ा मजा आया था। अच्छा पहली बात तो वो दोनों बच्चे हमारे टॉपर निकले थे और
दोनों ने मैथ्स में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड स्कोर किया था और साइंस में एक ने हंड्रेड और एक ने नाइन्टी नाइन।
हाँ दोनों ने, और ऐसे ही एसएसटी, ऐसे ही इंग्लिश, बाकी सब सब्जेक्ट उनके नाइन्टी प्लस थे। तो ऐसे दो बच्चों को हम लोग टॉपर में लेके आएंगे। मैम की तबीयत शायद कुछ ज़्यादा खराब होगी, बाहर चली गई है। और ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन में आप लोगों को उनको बीट करना और उनको आपको बीट करना है। ध्यान रहे, बड़ा मजेदार सेशन होने वाला है। ऑफलाइन से बच्चे आएंगे। कब होगा ये सेशन? सत्रह तारीख को होगा, कल सुबह सात बजे wake up with ashu sir में सैंपल पेपर। बाकी उशांक सर ने आपको पता है सेशन, एक बार और रिपीट कर दो, फिर मिलते हैं।
सर कह रहे हैं उशांक सर को खिलाओ। मेरी क्लास के अंदर अगर परसों साढ़े आठ बजे दस हजार बच्चा आ गया तो मैं खा जाऊंगा। और बताओ, ये मेरा वादा है।
चलो
कल नहीं, साढ़े आठ बजे है कल, साढ़े कोई नहीं है। लो सर, हेलो।
चलो समझ गया पूरा प्रोसेस क्या है। कल सैंपल पेपर, एक बहुत सारे बच्चों ने सैंपल पेपर मुझे भेजे थे, उसमें से एक सेलेक्टेड सैंपल पेपर मैं कल करवा रहा हूं। ऐसे अब हम रोज एक एक सैंपल पेपर करेंगे, बिकॉज बेटा जितने करोगे सैंपल पेपर, ध्यान रखना उतने ज्यादा आपको प्रैक्टिस होगी कि हम कैसे हम, आ, अपना पेपर अटेम्प्ट करें। तो maximum number of sample paper करना जरूरी है। चलिए चलिए मिलते हैं, दस हजार लाइक के साथ सेशन खत्म करते हैं।
हाँ वाली बात पूरी रह गई। तो मंडे शाम को साढ़े आठ बजे अगर मेरे लाइव सेशन के अंदर दस हजार बच्चा आ गया तो मैं ये जोलो चिप पूरा पूरा खा जाऊंगा और खा कर पढ़ाऊंगा बेटा। और बताओ,
चलिए डन है। Thank you so much, thank you, thank you, thank you.
Bye.